Hello guys, good afternoon, good morning सभी, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार और मैं एपीएस आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। तो तैयार हैं आप लोग सभी लोग टेस्ट देने के लिए? अगर तैयार हैं तो जल्दी से कॉपी पेन उठा लीजिए और पेन ले लीजिए और एक से लेकर सौ तक मार्किंग कर लीजिए, क्योंकि ये सौ क्वेश्चन आपका टेस्ट होने वाला है। एक क्वेश्चन जो रहेगा वो दो नंबर का रहेगा और निगेटिव मार्किंग भी रहेगी इसमें। तो निगेटिव मार्किंग है कितनी? जीरो पॉइंट फाइव की, यानी कि वन बाई फोर की निगेटिव मार्किंग है। तो सौ क्वेश्चन रहेंगे और ये बत-, दिखा देगा कि आप लोगों ने जो हज़ार क्वेश्चन की जो मैराथन की है वो सक्सेसफुल आप लोगों की रही या नहीं रही। और उसको सक्सेसफुल मैं तभी मानूंगा जब सौ में से आपके पचानवे क्वेश्चन सही होंगे। कितने सही होंगे? सौ में से पचानवे जब सही होंगे तभी मैं समझूंगा कि आप लोगों ने तैयारी सही की है, वरना सिर्फ टाइम पास किया है, ये मान लीजिएगा। तो सौ क्वेश्चन रहेंगे टेस्ट में, आपका जो डिटेल है मैं लिख देता हूं। सौ क्वेश्चन रहेंगे, क्वेश्चन जो टोटल रहेंगे वो रहेंगे कितने? सौ रहेंगे। पर क्वेश्चन, पर क्वेश्चन जो मार्किंग है वो है दो नंबर की, टू मार्क्स। और टोटल मार्क्स कितने हो गए इस तरीके से? ये टोटल मार्क्स हो गए दो सौ नंबर हो गए। और निगेटिव जो मार्किंग रहेगी, निगेटिव वो रहेगी जीरो पॉइंट फाइव। एक से लेकर सौ तक नंबरिंग कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। टेस्ट दीजिए आप लोग, सैटरडे नहीं है तो क्या हुआ, टेस्ट मैंने बोला था जब जब मेरा कोई सब्जेक्ट खत्म होगा तो मैं टेस्ट आप लोगों का लूंगा। तो साइंस जो आप दस क्लासें जो होनी थी, थाउजेंड क्वेश्चन की मैराथन वो कल कंप्लीट हुई है और आप लोगों के जो रिस्पॉन्स आए हुए हैं वो आए हुए हैं ज्योग्राफी के लिए। आप लोग जो डिमांड कर रहे हैं वो ज्योग्राफी की कर रहे हैं। तो मंडे से आप लोगों की जो ज्योग्राफी की थाउजेंड क्वेश्चन की सीरीज है, पर डे हंड्रेड क्वेश्चन, दस दिन में हजार क्वेश्चन खत्म, तो वो आपके मंडे से शुरू हो जाएंगे। तो उसके भी आप मैं रिजल्ट बता दूंगा कि किसमें कितना परसेंटेज वोट दिया है लोगों ने। चलिए शुरू करते हैं, बहुत टाइम नहीं लेना है, जल्दी जल्दी आंसर बताएंगे, जल्दी जल्दी से आगे बढ़ेंगे क्योंकि ये टेस्ट है। एक पैसेंजर है standing in a bus is thrown outward when bus taking a sudden turn. अगर कोई बस में एक पैसेंजर बैठा हुआ है और बस टर्न लेती है, घूमती है, तो जो इंसान है वो बाहर की तरफ भागता है। ऐसा क्यों होता है, किसकी वजह से होता है? उ-, उस पर बाहरी खिंचाव के कारण, inertia of motion, change in the momentum या चेंज इन दी एक्सेलरेशन। जल्दी से बताओ। पॉलिटी भी शुरू होगा तेजस, पॉलिटी भी शुरू होगा क्योंकि वोटिंग जो हुई है उसमें ज्योग्राफी पहले नंबर पे है, पॉलिटी दूसरे नंबर पे है, तो ज्योग्राफी के जस्ट बाद पॉलिटी भी शुरू होगा। इनर्शिया, लॉ ऑफ इनर्शिया, जब इनर्शिया ऑफ मोशन ये कहता है कि किसी भी ऑब्जेक्ट पर अगर फोर्स लगेगा, फोर्स लगेगा जिस डायरेक्शन में, तो फोर्स की वजह से डायरेक्शन चेंज होगा, जिसलिए इसका आंसर हो जाएगा इनर्शिया। तो जिनका जिनका बी है वो दो नंबर लिख लीजिए और जिसने जिसने बी नहीं लगाया है वो जो जीरो पॉइंट फाइव से नेगेटिव मार्किंग कर लीजिए। चलिए अगला आपके सामने ये है, when pressure is increase the melting point of ice. जब प्रेशर बढ़ेगा तो melting point of ice increase करेगा, चेंज नहीं होगा, डिक्रीज करेगा या इंप्योरिटीज पे डिपेंड करेगा। बात चल रही है प्रेशर और मेल्टिंग पॉइंट की।
मार्किंग पैटर्न क्या है? मार्किंग पैटर्न दो और जीरो पॉइंट फाइव, दो और जीरो पॉइंट फाइव मार्किंग पैटर्न है, जो सही है उसके लिए दो नंबर, नेगेटिव के लिए जीरो पॉइंट फाइव। चलिए अभी तक किसी का किसी इंक्रीज करेगा, तेजस का आंसर आया इंक्रीज करेगा। क्यों भैया इंक्रीज क्यों करेगा? अगर प्रेशर इंक्रीज करेगा तो तो मेल्टिंग पॉइंट इंक्रीज करेगा, डिक्रीज करेगा। चलिए सी आंसर आ रहा है प्रिंस मिश्रा का, डिक्रीज करेगा। देखो जब प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ने के साथ साथ में जो मेल्टिंग पॉइंट होगा बर्फ का वो करेगा डिक्रीज, घटेगा, इंक्रीज नहीं करेगा। ठीक है बात। तो जिन्होंने आंसर दिया है सी वो सही है, इंक्रीज सही नहीं होंगे। अरे बेटा बॉइलिंग पॉइंट जो होता है, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता है, प्रेशर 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 से इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। जितने भी जो आपके मेल्टिंग पॉइंट हो गया, जैसे चढ़ाई पर आप जाते हैं, ऊपर जब बढ़ रहे हैं तो प्रेशर क्या हो रहा है, कम हो रहा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, और प्रेशर कम हो रहा है तो जो वो है क्या बोलते हैं बॉइलिंग पॉइंट है वो बढ़ जा रहा है उसका। ठीक है, चलो सी होगा आंसर, ललित मोहन सही आंसर है। एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि टेस्ट है, बहुत ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं। Longitudinal waves can not travel through, जो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती हैं, अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं, वो यात्रा नहीं कर सकती हैं किसके थ्रू? वैक्यूम, सॉलिड, लिक्विड या गैस। ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं। लॉन्गिट्यूड या अनुदैर्ध्य, दो तरीके की वेव्स होती हैं, transverse wave and the longitudinal wave. जल्दी से बताइए। चलिए वैक्यूम, देखो लॉन्गिट्यूडनल जो वेव होती हैं इनको बोलते हैं मैकेनिकल वेव्स, मैकेनिकल, और मैकेनिकल वेव्स को ट्रेवल करने के लिए चाहिए होता है मीडियम, चाहिए होता है मीडियम, चाहिए होता है मीडियम इन द सेंस की सॉलिड, लिक्विड, गैस, कोई भी मीडियम हो, किसी भी तरीके का, चाहे वो सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैस हो, वहां से ट्रेवल करेंगे। लेकिन वैक्यूम जो होता है, वैक्यूम मतलब होता है जहां पर हवा भी नहीं है, हवा के पार्टिकल भी नहीं है, तो वहां पर लॉन्गिट्यूडनल वेव नहीं ट्रेवल कर सकती हैं। चलिए पहला क्वेश्चन तो ये बनता है यहां से। दूसरा क्वेश्चन यहां से एक और बन जाता है, दूसरा क्वेश्चन ये और बन जाता है कि लॉन्गिट्यूडनल जो वेव होती है ये ये किस डायरेक्शन में मूव करती हैं, मतलब जिस वेव में जा रही है ऐसे, जैसे suppose that in the direction of the in the direction of the wave या परपेंडिकुलर मूव करती हैं, तो ये क्वेश्चन और बनता है। तो लॉन्गिट्यूडनल वेव जो होती है, सपोज दैट ये वेव ऐसे चल रही है तो ये इसी की डायरेक्शन में मूव करती हैं, on the direction in the wave. लेकिन यहीं पर ट्रांसवर्स वेव आ जाएंगी तो ट्रांसवर्स वेव परपेंडिकुलर मूव करती हैं। कैसे करती हैं? परपेंडिकुलर ट्रांसवर्स वेव। तो दो सवाल यहां से ये और बनते हैं, ये आप लोग याद रखिएगा कि transverse wave perpendicular to the motion होती है और जो लॉन्गिट्यूडनल होती है वो पैरेलल टू दी मोशन होती है, पैरेलल टू दी मोशन, जिस डायरेक्शन में मोशन हो रहा होगा, जिस डायरेक्शन में गति हो रही होगी उसके पैरेलल, और ट्रांसवर्स परपेंडिकुलर होती है। ये पॉइंट याद रखेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला question, the energy submitted by the sun is due to, सूर्य द्वारा जो जो उत्सर्जित ऊर्जा होती है किसके द्वारा होती है? Chemical reaction, nuclear fission, nuclear fusion, all of the above. Question है एसएससी का, सीपीओ।
चलिए, तो इसमें आ जाएगा आंसर आपका कि न्यूक्लियर जो रिएक्शंस हो रही है आपकी वो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन हो रही है। न्यूक्लियर फ्यूजन, दो छोटे छोटे एटम्स जुड़ के बना रहे हैं बड़ा, और जो न्यूक्लियर रिएक्टर में होती है वो न्यूक्लियर फ्यूजन होगी। तो दोनों क्वेश्चन यहां से याद रखेंगे। इसका जो आंसर है वो सी होगा, C is the correct answer, nuclear fusion. अगर यहीं पे क्वेश्चन पूछ देता तो energy emitted by in the nuclear reactor on the basis of, तब आंसर हो जाएगा न्यूक्लियर फ्यूजन। चलो अगला question, in the atmosphere ultraviolet rays are absorbed by, C होगा कंफर्म एकदम से। देखो दस मुश्किल से हमको आज एक घंटे में खत्म करना है, सवा घंटे में मुश्किल से दस या बीस सेकंड देने हैं क्वेश्चन को, इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं देने। जितना टाइम एक एग्जाम में दिया जाता है क्वेश्चन को उतने ही टाइम में आप लोग आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन आए एकदम आंसर आपका हो जाए। रिंकू चौधरी दो सही दो गलत, कोई बात नहीं। Ozone, ozone is the correct answer. Ozone जो होती है ओजोन लेयर की वजह से पराबैंगनी किरणें एब्जॉर्ब हो जाती हैं ओजोन की वजह से। पहली बात ओजोन जिसका फॉर्मूला होता है ओ थ्री, जिसकी वजह से, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन यहां से ये आता है कि पराबैंगनी किरणें या अल्ट्रावायलेट रेज हैं, इसका यूज कहां किया जाता है? तो बैक्टीरिया वगैरह को मारने में यूज किया जाता है, बैक्टीरिया को किल करने के लिए यूज किया जाता है अल्ट्रावायलेट का। एक क्वेश्चन ये बनता है यहां से, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, वैसे क्वेश्चन आंसर देते रहो और नंबर लिखते रहना सही कितने हो रहे हैं गलत कितने हो रहे हैं। Which of the following metal is used for the manufacture of heating element? Heating element जो इलेक्ट्रिक आयरन या जो प्रेस में यूज होता है उसको बनाने के लिए कौन सा मेटल यूज करते हैं? Nickel, chromium, nichrome, tungsten. Nickel, chromium, nichrome, tungsten. जल्दी से बताओ बच्चा। ठीक है, चलिए मेरे जो आंसर आ रहा है, किसी की निक्रोम आ रहा है, क्रोमियम आ रहा है और टंगस्टन भी आ रहा है। दो लोग डिसलाइक करके भी चले गए, उनको टेस्ट नहीं देना है, कोई बात नहीं। टंगस्टन बेटा यूज होता है, बल्ब में यूज होता है टंगस्टन। टंगस्टन यूज किया जाता है, बल्ब में यूज किया जाता है, प्रेस में यूज नहीं होता है। तो बल्ब जलते हैं इसमें टंगस्टन यूज होता है, और जो प्रेस होती है आयरन होती है इसमें यूज किया जाता है निक्रोम, निक्रोम यूज किया जाता है। और ये अलॉय होता है आ, निकिल और क्रोमियम का। निकिल और क्रोमियम जब मिलाए जाएंगे तो उससे बनेगा निक्रोम, निक्रोम निकिल और क्रोमियम का। तो नी, नी का निकिल हो गया और क्रोमियम का क्या हो गया, क्रोम हो गया, तो निक्रोम बन गया निकिल और क्रोमियम का। और इनका परसेंटेज भी होता है, एक का अस्सी परसेंट होता है, एक का बीस परसेंट होता है। तो निकिल मिलाई जाएगी अस्सी परसेंट, अस्सी परसेंट निकिल मिलाई जाएगी और बीस परसेंट क्रोमियम मिलाया जाएगा, जिनको दोनों को मिलाने के बाद जो मेटल बनेगा वो बनेगा निक्रोम, जिसको यूज किया जाता है प्रेस वगैरह में। और इनका जो मेल्टिंग पॉइंट होगा, एक सवाल और बनता है यहाँ से, पहला सवाल तो ये बन गया यहाँ से बच्चा कि कौन सा मेटल यूज करेंगे, तो यहाँ से आंसर हो गया निक्रोम यूज करेंगे। अब दूसरा सवाल बनता है कि निक्रोम किसके किससे मिलके बनता है, तो निकिल और क्रोमियम, निकिल और क्रोमियम मिलाए जाते हैं 80% और 20%, जिससे आप मेटल बनता है निक्रोम। मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है इनका, ये भी पूछ देते हैं क्वेश्चन में कभी-कभी। तो मेल्टिंग पॉइंट यहाँ पे होगा 1400 डिग्री सेल्सियस, 1400 डिग्री सेल्सियस ये मेल्टिंग पॉइंट होता है। और टंगस्टन से जो सवाल आएगा ये आ जाएगा बल्ब का जो फिलामेंट बनता है, बल्ब में यूज होता है टंगस्टन। ठीक है, चलो आगे बढ़े। अगला question, the fundamental scientific principle in the operation of battery. Battery में जो फंडामेंटल प्रिंसिपल होता है, ऑपरेशन होता है, वो किस बेस पे काम करता है? इसमें इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, तो dissociation of the electrolytes is the process on which the battery works, dissociation of the electrolytes. चलो आगे बढ़ते हैं। सी करेक्ट है, जिसका इसका सी करेक्ट है वो आप लोग अपना करेक्ट आंसर लगा लीजिएगा, बाकी सब गलत होगा। यहाँ पर अगर कोई एसिड बेस रिएक्शन दे रहा है तो उसका भी गलत होगा, डी नहीं होगा बेटा। Dissociation of the electrolytes, C is the correct answer. चलो आगे बढ़ते हैं। Instrument use to measure the force and the velocity of the wind. Wind या हवा की बल और वेग को मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा यूज किया जाता है? एमीटर, एनिमोमीटर या एल्टीमीटर या ऑडियोमीटर। तो इनको जो वेलोसिटी या फोर्स नापने के लिए यूज होता है उसको बोलते हैं anemometer. Anemometer is the answer. Ammeter, ammeter लिया जाएगा करंट नापने के लिए, करंट के लिए। एल्टीमीटर लिया जाता है, एल्ट मतलब एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड और एल्टीट्यूड से आ जाएगा आपका हाइट से रिलेटेड है, हाइट वगैरह नापने के लिए एल्टीमीटर। और ऑडियोमीटर रिलेटेड है, ऑडियो यानी कि साउंड से रिलेटेड है। ठीक है, तो ये आपके चार तरीके के मीटर आपसे पूछे जा सकते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। If the length of a simple pendulum is half then its period of oscillation is. यदि एक साधारण लोलक की लंबाई आधी कर दी जाए तो उसका दोलन काल क्या होगा? पेंडुलम की बात कर रहे हैं, पेंडुलम का मैंने जो फॉर्मूला बताया था आप लोगों को, तो time period is equal to होता है यहाँ पर two pi root L by G. अब ये बोल रहा है कि लेंथ को आधा कर दिया गया, मतलब जो एल है वो कर दिया गया एल बाई टू, तो two pi, two pi root L by two G, क्योंकि एल बाई टू हो गया तो रूट टू बाहर आ जाएगा, तो जो अगला जो टाइम पीरियड बनेगा वो टी इज इक्वल टू बनेगा, <coughs> टी इज इक्वल टू बाद बनेगा तो टी बाई रूट टू हो जाएगा, मतलब रूट टू नीचे आ जाएगा डिनोमिनेटर में, तो रूट टू से ये हो जाएगा decrease, decrease by a factor root two. D is the correct answer. बेटा डी होगा, डी अरे करेक्ट आंसर है, जिन्होंने जिन्होंने सी लगाया है वो गलत है, इंक्रीज नहीं करेगा डिक्रीज करेगा, ठीक है, रूट टू से। चलो बहुत बढ़िया।
यूपी ट्रिपल एस सी पेट के लिए ज्योग्राफी पढ़ा दीजिए अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। नसीम अंसारी, मंडे से आप लोगों की ज्योग्राफी शुरू हो रही है। दो चीजें हैं आप लोगों की, वो आप नोट कर लीजिएगा। lab पर जो lab हमारा जो अभी यहाँ पे क्लास कर रहे हैं, यहाँ पर शुरू हो रहा है ज्योग्राफी लूसेंट की सीरीज थाउजेंड क्वेश्चन की। जैसे आपने साइंस की की इसी तरीके से हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन की सीरीज शुरू होगी मंडे से, रोज चार बजे, रोज चार बजे। इसी के साथ में यूपी ट्रिपल एस सी की क्लास जो चलती है ढाई बजे स्टडी lab पर, ढाई बजे स्टडी lab पर, स्टडी lab पर यूपी ट्रिपल एस सी की क्लास चलती है। उस पर भी मंडे से मैं ज्योग्राफी शुरू करूंगा और वहां पे होगी थ्योरी, थ्योरी प्लस कुछ क्वेश्चंस, लेकिन क्वेश्चंस का वेटेज नहीं होगा। यहाँ पे पूरी थाउजेंड क्वेश्चन की सीरीज होगी, वहां पे थ्योरी होगी, थ्योरी और कुछ क्वेश्चंस होंगे only on the basis of the UP triple S C. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Which of the following are longest cells of the human body? Human body की लॉन्गेस्ट सेल कौन है? तो longest cell of human body, पांच सेकंड का टाइम मिलेगा, पांच सेकंड में आंसर दीजिएगा, जल्दी से बताइए। सी आंसर आ रहा है। लॉन्गेस्ट की बात की जाए, अगर यहां पे बात की जा रही है लॉन्गेस्ट की, लॉन्गेस्ट सेल तो वो हो जाएगी नर्व सेल हो जाएगी। और अगर लार्जेस्ट की बात की जाए, लार्जेस्ट की बात की जाए तो हो जाएगा आपका कौन सा, ओवम हो जाएगा या डिम्ब हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है चीज? चलिए सी होगा कंफर्म, सी होगा, डी नहीं होगा। डी आ जाएगा जब बात की जाएगी लार्जेस्ट की बात की जाएगी, सबसे बड़ी सेल। और ओवम जो सेल होती है इसकी अगर बात मैं करूं, इसके, इसके रेडियस की बात करूं तो आई थिंक एक सौ बस, एक सौ बीस माइक्रोमीटर के आसपास, ओवम एक सौ बीस माइक्रोमीटर के आसपास होती है सेल। और ओवम एक ऐसी सेल होती है जिसको माइक्रोस्कोप की जरूरत नहीं पड़ती है, ऐसा, ऐसा मैंने पढ़ा है एक जगह पर, जिसको आप नंगी आंखों से भी अगर ध्यान से देखें तो देख सकते हैं ओवम को, लार्जेस्ट ओवम। चलो बढ़िया है, दो क्वेश्चन यहां से बनते हैं, अगला देखते हैं। Which among the following waves is used for the communication by the artificial satellite? Artificial जो सैटेलाइट होती हैं वो जो कम्युनिकेट करती हैं तो किन वेव्स के थ्रू करती हैं? माइक्रोवेव, माइक्रोवेव्स ऐसी वेव्स होती हैं जो एटमॉस्फेयर को पेनेट्रेट करके नीचे तक आ सकती हैं, जहां पर एंटीना या सैटेलाइट एंटीना वगैरह लगा हुआ है इसको रिसीव करने के लिए, तो इनका लॉस बहुत कम होता है एटमॉस्फेयर में, तो सूक्ष्म तरंगे या माइक्रोवेव्स यूज की जाती हैं जो एटमॉस्फेयर को पेनेट्रेट कर सकती हैं। ठीक है, चलिए। What is found in the frequency modulation?
आवृत्ति मॉड्यूलेशन में क्या पाया जाता है? Fix frequency, fix dimension, change in the frequency and the dimension, और the change in the dimensions only. तो फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन या आवृत्ति मॉड्यूलेशन जो किया जाता है इसको एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन भी बोलते हैं, जिसमें फ्रिक्वेंसी जो है वो फिक्स रहती है, फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी रहेगी फिक्स रहती है, और एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन किया जाता है, ठीक है। डायमेंशन भी फिक्स रहता, डायमेंशन फिक्स नहीं रहता है, फिक्स फ्रिक्वेंसी होती है। तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, फिक्स फ्रिक्वेंसी। एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेट किया जाता है, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन, फ्रिक्वेंसी यहाँ पर फिक्स रखी जाती है। चलो, the coding segment of DNA is called in. DNA के जो कोडिंग खंड होता है इसको क्या बोलते हैं? कोडन बोलते हैं, म्यूटन बोलते हैं, इंट्रॉन बोलते हैं या ये एक्सॉन बोलते हैं। डी ट्रिपल एस पी की क्लास का मुझे नहीं पता बेटा होगी कि नहीं होगी अभी, लेकिन अगर इसमें जीएस आती है और जीएस के यही टॉपिक्स हैं तो जितने कॉमन टॉपिक्स हैं वो आप कर लीजिए। अंकित से रिया कमेंट देख लिया, डीएसएसबी की भी क्लास होगी क्या? डीएसएसबी अलग से होगी वो मुझे नहीं पता, लेकिन रिया जितना भी सब्जेक्ट आपका कॉमन मिल रहा है उसकी क्लास आप कर लीजिए। ये यहाँ पे आंसर है, कोडन नहीं होता है, कोडन, इंट्रोन, एक्सोन, कई सारे मिले जुले आंसर आपके आना शुरू हो गए हैं। तो आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, कोडन, कोडन जो होता है, कोडन, कोडन अलग चीज हो गई, म्यूटोन जो म्यूटेशन का स्मॉलेस्ट लिंकेज होती है म्यूटेशन का, ठीक है। और इंट्रोन और एक्सोन दो चीजें होती हैं जो पैरेलली पाई जाती हैं, पहले इंट्रोन होगा फिर एक्सोन होगा, फिर इंट्रोन होगा फिर एक्सोन होगा, जिसमें एक्सोन जो होएगा डी एक्सोन, ये माना जाएगा आपका coding segment of the DNA, exon, ठीक है। D is the correct answer. चलो आगे बढ़ते हैं। A boat will submerge when it displace water equal to its own. एक बोट जो है वो डूब जाएगी अगर वो अपने किस चीज के बराबर पानी को डिस्प्लेस कर देती है तो वॉल्यूम, वेट, सरफेस एरिया और डेंसिटी। अगर कोई भी चीज है पानी में वो तब डूबेगी जब अपने बराबर वेट को वो बाहर निकाल देगी, उसको डिस्पर्स कर देगी, उसको हटा देगी। तो जितना पानी उसने हटाया वो अंदर डूब जाएगी। तो दैट मीन्स जितना वेट होगा, जितना भार होगा, इसको हटाने के बाद वो बोट जो है वो डूब जाएगी। ठीक है बात, वेट या भार, B is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। सर्कुलर प्लेट है, क्यूब है, स्फीयर है, सभी एक सेम मटेरियल के बने हुए हैं, एक सेम मास के बने हुए हैं और heated to three hundred degree Celsius and left in a room, which of them will have the slowest rate of cooling? सबसे जो स्लोएस्ट रेट ऑफ कूलिंग होगी वो किसकी होगी? चार ऑप्शन आपके सामने है, सर्कुलर प्लेट, क्यूब, स्फीयर या all will cool at the same time या सेम रेट।
जल्दी से बताइए। अलग अलग आंसर आ रहे हैं, किसी का क्यूब आ रहा है, किसी का स्फीयर आ रहा है। तो आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जो सबसे कम सरफेस एरिया जिस भी चीज का होगा वो सबसे देर में ठंडी होगी, क्योंकि जो हीट छोड़ेगी वो कैसे छोड़ेगी, जैसे ज्यादा सरफेस एरिया है वो हीट जल्दी छोड़ देगी तो वो जल्दी ठंडा हो जाएगी, कम सरफेस एरिया है तो कम सरफेस एरिया है तो जो हीट है देर में छोड़ेगी और वो देर में ठंडी होगी। तो यहाँ पे पूछा गया कि व्हेन और which of them will have the slowest rate of slowest rate of cooling, cooling. तो कूलिंग का जो स्लोएस्ट रेट होगा वो उसका होगा जिसका सरफेस एरिया, सरफेस एरिया सबसे कम होगा या लेस होगा। और यहां पर जो सरफेस एरिया सबसे कम होगा वो होता है स्फीयर के केस में। स्फीयर सबसे बाद में कूल हो, मतलब ठंडा होगा, ठीक है। Sphere, C is the correct answer, sphere. Reason is this कि स्फीयर या सर्कुलर चीज में आपका जो सरफेस एरिया है वो मिनिमम हो जाता है, और सरफेस एरिया अभी नहीं, मिनिमम होने के टाइम में सरफेस एरिया मिनिमम होने के साथ हीट जो है वो देर में छूटेगी और इसलिए वो ठंडा भी देर में होगा, ठीक है। सूप वाला एग्जाम्पल बाउल में देते हैं वो। चलिए आगे बढ़ते हैं। C is the correct answer. जिन लोगों ने ए लगाया है, बी लगाया है और डी लगाया है उन सबका गलत है, सिर्फ सी वाले सही है। आंचल सिंह ए क्यों लगाया बेटा? सर्कुलर प्लेट, सर्कुलर प्लेट तो देखो, प्लेट तो और ऐसी हो जाएगी, उसका एरिया तो और बढ़ जाएगा, और जब एरिया बढ़ जाएगा तो जल्दी ठंडी हो जाएगी, ठीक है बच्चा। ये क्वेश्चंस एग्जाम में भी आते हैं, हाँ ऐसे एग्जाम में आते हैं बेटा। आगे देखिए, the velocity of sound in the moist air is more than in dry air because the moist air has. Question अच्छा है, सोच समझ के आंसर दीजिएगा। The velocity of sound in the moist air is more than in dry air. Sound की जो वेलोसिटी होती है वो मोस्ट एयर में या नम वाली वायु जो होती है जिसमें नमी होती है उसमें ज्यादा होती है, सूखी हवा में कम होती है, ऐसा क्यों? More density than dry air, Tejas बोल रहे हैं C, more pressure than dry air, B बोल रहे हैं less pressure than dry air. चलिए अच्छी बात है। पहले मैं आपको फॉर्मूला बता देता हूँ, इसकी जो स्पीड होती है, साउंड की जो स्पीड है उसका फॉर्मूला बता देता हूँ। तो वेलोसिटी जो इसकी होएगी साउंड की वो होती है बेटा velocity is equal to, velocity is equal to under root lambda P upon D. हाँ, under root lambda P upon D, और ये पी होता है वो होता है प्रेशर, होता है प्रेशर, और डी हो जाएगा यहाँ पे डेंसिटी हो जाएगी, ठीक है। पहली चीज तो ये, तो ऑब्वियस सी बात है कि velocity of the sound is inversely proportional to density. Velocity of sound, देखिए यहां से ऐसे समझिएगा, velocity of sound is inversely proportional to density, मतलब डेंसिटी जैसे जैसे बढ़ेगी वेलोसिटी कम होगी, डेंसिटी घटेगी वेलोसिटी बढ़ेगी। और प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो velocity is the, uh, directly proportional to the, to the pressure. तो प्रेशर बढ़ेगा तो वेलोसिटी बढ़ेगी, प्रेशर घटेगा तो वेलोसिटी बढ़ेगी, वेलोसिटी घटेगी, तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ पर जो मॉइस्ट एयर होगी, मॉइस्ट एयर की डेंसिटी ज्यादा होती है और जो ड्राई एयर है इसकी डेंसिटी कम होगी, तो less density than the, uh, moist air की जो डेंसिटी होगी वो, वो लेस होती है। ठीक है ना, ना उल्टा नहीं बोल दिया बेटा, वेलोसिटी जो होगी वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी। अगर वेलोसिटी बढ़ेगी, सॉरी जब डेंसिटी बढ़ेगी तो वेलोसिटी क्या होगी, कम होगी। दिस इज द फॉर्मूला, ये फॉर्मूला है। ठीक है गगन, यहां पर तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चा, वो जाएगा less density than the, uh, then the dry air. देखो जो एयर होगी ना, जो ड्राई एयर होगी उसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है, आप सर्च कर लीजिएगा गूगल पे, आप सब लोग पढ़े हुए हैं। और सॉलिड की सॉलिड की डेंसिटी की बात अलग है, सुनिएगा पहले आप, डेंसिटी की बात की जाएगी। सुनो, जो ड्राई एयर है उसकी जो डेंसिटी है वो ड्राई एयर की डेंसिटी, डेंसिटी ज़्यादा है, बॉयल जो मॉइस्ट एयर है उसकी डेंसिटी कम है, तो डेंसिटी यहाँ पर लेस है, लेस डेंसिटी है यहाँ पर। ठीक है, तो आप एक बार चेक कर लीजिएगा, गूगल पे चेक कर लीजिएगा, आपको यही मिलेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़े, चेक कर लीजिएगा, आप इतना चेक कर लीजिएगा कि मॉइस्ट एयर और ड्राई एयर में किसकी डेंसिटी ज्यादा होगी, तो आपको यही मिलेगा less density than the dry air, dry air की डेंसिटी ज्यादा होगी। चलिए, the best conductor of heat among the following, इन सब में जो सबसे अच्छा कंडक्टर है हीट का वो कौन सा है? अल्कोहल, मरकरी, ईथर या वाटर। हीट का कंडक्टर, तो हीट का कंडक्टर इन सबसे सबसे ज्यादा अच्छा होगा mercury is the good conductor of heat, इसीलिए मरकरी यूज किया जाता है थर्मोमीटर में, थर्मोमीटर में यूज होता है मरकरी, थर्मोमीटर आते हैं। अभी तो इलेक्ट्रॉनिक वाले आगे, पहले आते थे, देखा होगा ग्लास के होते हैं, उसमें मरकरी अंदर होता है, मरकरी जैसे जैसे राइज करता है उतना ही टेम्परेचर माना जाता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। मरकरी होगा करेक्ट आंसर, जिसका मरकरी है वो सही है, पानी वाले गलत है। What apparatus is used to locate a submerged object? Submerged object या जलमग्न वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? रडार, सोनार, क्वासर या पल्सर। तो यहां पर सोनार का यूज किया जाता है, सोनार। ठीक है, सोनार, सोनार का यूज किया जाता है। और जो मनुष्य की जो रेंज होती है, ऑडिबल रेंज होती है ह्यूमन की, तो सुनने वाली जो रेंज है वो होती है 20 हर्ट्ज से लेकर कितना, 20 किलो हर्ट्ज से। तो एक सवाल तो यह बनता है कि what is the audible range of the human, आदमी की सुनने की जो फ्रिक्वेंसी है वो कितनी है, तो ये 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक। तो एक क्वेश्चन तो आपका यहां से ये बनेगा। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है अल्ट्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक और सुपरसोनिक, कि व्हाट इज द, अगर सोनार का यूज कर रहे हैं तो सोनार में भी, सोनार में भी जो वेवलेंथ होती है अल्ट्रासोनिक सुपरसोनिक। तो अगर अल्ट्रा, अल्ट्रासोनिक की बात की जाए, अल्ट्रासोनिक या सुपरसोनिक की बात की जाए, क्वेश्चन यहां से पूछा जाए तो ये होगी 20 किलो हर्ट्ज से ऊपर, 20 किलो हर्ट्ज से ऊपर मतलब ज्यादा की जो फ्रिक्वेंसी होगी ये आपका कहलाएगी, यह कहलाएगी अल्ट्रासोनिक या सुपरसोनिक। और जो 20 हर्ट्ज से नीचे हो जाएगी यानी कि बिलो 20 हर्ट्ज, इससे कम होगी, ये कहलाई जाएगी सबसोनिक, सबसोनिक। ठीक है, तो ये क्वेश्चन और बनता है, ये क्वेश्चन बनता है, ये, ये दूसरा क्वेश्चन, ये तीसरा क्वेश्चन। तो यहां से आपके चार क्वेश्चन बन सकते हैं एक ही पॉइंट से। ठीक है बात, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप। Which of the following laws validates the statement that matter can neither be created nor be destroyed? Matter can be neither be created nor be destroyed. So this is the law of the conservation of conservation of mass, law of conservation of mass. तो मैटर को किसमें नापेंगे, मास में नापेंगे। तो this is the law of conservation of mass की कोई भी मैटर है ना वो क्रिएट हो सकता है ना वो डिस्ट्रॉय हो सकता है, बट एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज हो सकता है। ठीक है, तो C is the correct answer. चलो आगे बढ़ते हैं बच्चा। Decibel is the unit used of, decibel किसकी यूनिट है? तो decibel is the unit of to measure the sound, sound को मेजर करने के लिए डेसिबल का यूज किया जाता है। ठीक है, तो इंटेंसिटी ऑफ साउंड को नापा जाता है इससे, डेसिबल से। ठीक है, चलिए सी करेक्ट आंसर है। मार्किंग करते जाइएगा, सही क्वेश्चन के लिए दो नंबर, सही क्वेश्चन के लिए दो नंबर और गलत के लिए 0.5, ये मार्किंग करते जाइएगा। 200 को 200 नंबर का पेपर है आप लोगों का। Nuclear reactors used to produce electricity are based on, अभी आपने जैसे सन का जब पढ़ा तो मैंने बताया था न्यूक्लियर फ्यूजन जो रिएक्शन है ये कराई जाएगी सन के एनर्जी जो निकलती है उसके लिए, और जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स में होता है ये होती है nuclear fission, nuclear fission in the nuclear reactors. तो ए इज द करेक्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, submerged object can be located using, यह रिपीटेड क्वेश्चन है, सोनार का यूज किया जाता है यहाँ पे। Submerged object can be located using sonar. Which of the following instrument is used to study dispersion of light? Dispersion of light को स्टडी करने के लिए किस चीज का यूज करते हैं? तो डिस्पर्सन ऑफ लाइट में बनता है स्पेक्ट्रम। डिस्पर्सन, डिस्पर्सन से बनेगा स्पेक्ट्रम। डिस्पर्सन लाइट का एक डिस्पर्सन से बनेगा स्पेक्ट्रम। स्पेक्ट्रम मतलब जब व्हाइट लाइट, व्हाइट लाइट टूट जाती है साथ में विबग्योर, जी बाई ओ आर। ठीक है, तो स्पेक्ट्रम, और इसी स्पेक्ट्रम से निकल के आया है स्पेक्ट्रोमीटर। तो स्पेक्ट्रोमीटर यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इससे प्रकाश के फैलाव का अध्ययन किया जाएगा जब व्हाइट लाइट टूटती है सात पार्ट में विबग्योर में। चलिए आगे बढ़ते हैं।
If the temperature of a place increases suddenly, the relative humidity, suddenly increase हो गया कहीं पर टेम्परेचर, तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होगी? ह्यूमिडिटी का मतलब होता है कि water contain in the air, water contain air. जैसे अभी देख रहे हैं आप लोग, गर्मी का मौसम चल रहा है, बरसात आने वाली है, ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है, नमी हवा में बहुत ज़्यादा हो जाती है बरसात के टाइम पर, दिस इज द ह्यूमिडिटी। और अचानक टेम्परेचर बढ़ जाए, अचानक टेम्परेचर बढ़ जाए, तो अचानक टेम्परेचर बढ़ने से क्या होगा, ह्यूमिडिटी किसी भी हवा की डिक्रीज हो जाएगी, घट जाएगी, हवा में जितना भी पानी है वो सूख जाएगा, नमी कम हो जाएगी, तो ह्यूमिडिटी डिक्रीज हो जाती है। So B is the correct answer. Increase नहीं होगी बेटा, धीमे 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 हल्का सा टेम्परेचर बढ़ेगा तो एक टाइम के बाद इसकी ह्यूमिडिटी बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, और एक, एक पॉइंट जो आएगा जिसको बोलते हैं ड्यू पॉइंट, ड्यू पॉइंट होता है, उस ड्यू पॉइंट पे आगे ये पानी बरस जाएगा, पानी बरस जाएगा, यहाँ से ह्यूमिडिटी इसकी खत्म हो गई, जितना भी एयर में हवा मतलब पानी था वो उसने गिरा दिया। अब सडनली क्या, एकदम से टेम्परेचर इंक्रीज हो जाए तो उससे क्या होगा, इसकी जो ह्यूमिडिटी है वो डिक्रीज कर जाएगी। So B is the answer. चलिए, इसको आर्द्रता भी बोलते हैं। आगे देखते हैं बेटा, Fleming's right hand rule is used to find the direction of the, Fleming का जो राइट हैंड रूल था इसको यूज किया गया, जिसमें इन्होंने बोला कि दाहिने हाथ के नियम का प्रयोग किसकी दिशा ज्ञात करने के लिए किया गया। तो ये इंड्यूस्ड करंट जो, जो लूप में इंड्यूस्ड करंट आएगा, उस लूप में इंड्यूस्ड करंट का पता लगाने के लिए, इंड्यूस्ड करंट का पता लगाने के लिए इन्होंने यूज किया क्या, फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल, दाहिने हाथ का नियम। ठीक है बात। चलिए, पूरा रिवीजन हो रहा है, अच्छी बात है, जो लोग क्लास कर रहे हैं अच्छी बात है, जो नहीं कर रहे हैं वो भी अच्छी बात है। क्लास आपको करनी चाहिए, नहीं छोड़नी चाहिए, और रिवीजन आपका हो जाता है तो अच्छी बात है। What should a person on a freely rotating turn table do the decrease his angular speed? एक व्यक्ति को स्वतंत्र रूप से घूमने वाली टर्न टेबल पर अपनी कोणीय गति को कम करने के लिए क्या करना चाहिए? जैसे आप टेबल पर खड़े हुए हैं ऐसे, इस टेबल पर, और ये घूम रही है, इस तरीके से घूम रही है, आदमी, आदमी यहाँ पे, यहाँ पे खड़ा हुआ है, तो खड़ा हो, उसको अगर अपनी एंगुलर स्पीड इसको कम करनी है तो क्या करेगा? आदमी को हाथ हाथ फैला लेने चाहिए, अपने हैंड जो है वो बाहर की तरफ फैला लेने चाहिए, तो वो क्या होगा, उसकी स्पीड जो है वो रुक जाएगी। लेकिन अगर आदमी और सुकड़ जाएगा, पतला हो जाएगा, तो स्पीड उसकी और बढ़ जाएगी। ठीक है, तो spread his hand outward, C correct answer होगा यहां पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। The question is which of the following celestial bodies contains abundant quantities of helium three या पोटेंशियल सोर्स ऑफ एनर्जी। Helium three का सबसे अच्छा स्रोत या सबसे ज्यादा हीलियम कहां पर पाई जाएगी? पृथ्वी, चंद्रमा, वीनस या सैटर्न। आपको पता है कि helium is a inert gas, जो हीलियम है वो इनर्ट गैस है, इनर्ट या बोले इसको अक्रिय गैस है। कौन सी गैस है? अक्रिय गैस है, और अक्रिय है, इनर्ट है हीलियम थ्री। और सबसे ज्यादा कहां पाई जा रही है? ये पाई जाएगी बच्चा मून के ऊपर, मून के ऊपर पाई जाएगी।
ठीक है, मून के ऊपर B, B is the correct. Venus पे नहीं होगा बेटा, मून पे सबसे ज्यादा होगा। निधि और आंसर राइट। जो लोग वीनस लगा रहे हैं वीनस नहीं होगा, मून पे है। ये जो ऑप्शन है आपके सामने इन सब में मून पे है। चलिए अब यहाँ से क्वेश्चन और पूछता हूं मैं आप लोगों से। आपने ये तो बता दिया कि ये तो मून पे है, यहां से मैं क्वेश्चन आप लोगों से और ये पूछता हूं कि सबसे ज्यादा गैस पूरे ब्रह्मांड में, पूरे ब्रह्मांड में, यूनिवर्स में, यूनिवर्स में सबसे ज्यादा जो गैस पाई जाती है उस गैस का नाम क्या है? यूनिवर्स में कौन सी गैस सबसे ज्यादा पाई जाती है? आपको आंसर बताना जल्दी से इसका। देखते हैं इसका आंसर सबसे पहले करेक्ट कौन देता है। तारों के शहर में चंद्रमा, तारों के शहर में जाने से कोई फायदा नहीं है। आजकल की जनरेशन तारों के शहर में घूम रही है, दिन में भी तारे दिख रहे हैं। गगन रावत हाइड्रोजन है, Gagan your answer is absolutely right. तो यूनिवर्स में सबसे ज्यादा अगर कोई गैस पाई जाती है तो वो है हाइड्रोजन। ये नोट कर लीजिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, बहुत बढ़िया बात, हाइड्रोजन। एक सवाल और अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि अर्थ में, अर्थ में जो सबसे ज्यादा इनर्ट गैस पाई जाएगी वो कौन सी पाई जाती है? अर्थ के एटमॉस्फेयर में, नहीं नहीं नाइट्रोजन, हीलियम, जितने भी आंसर आप लोगों के आ रहे हैं ये सब गलत हैं। जिनका जिनका आंसर हाइड्रोजन है वो सब सही है। यूनिवर्स में सबसे ज्यादा जो गैस पाई जाती है वो हाइड्रोजन है। तो यूनिवर्स की बात कर रहा हूं, पृथ्वी की बात नहीं कर रहा हूं। अब मेरा यहां से क्वेश्चन आपसे यह पूछा जाता है कि अर्थ या पृथ्वी में सबसे ज्यादा जो इनर्ट या अक्रिय गैस है ये कौन सी पाई जाएगी? देखते हैं इसका जवाब कौन देता है। अक्रिय गैस, अर्थ के एनवायरनमेंट में सबसे ज्यादा अक्रिय गैस या इनर्ट गैस कौन सी पाई जाएगी? रिंकू का भी सही है। चलिए नाइट्रोजन, नाइट्रोजन कहां से दे रहे हैं? आर्गन है। गगन रावत ने फिर आंसर सही दिया, अमित यादव की जगह ले रहे हैं गगन रावत। तो यहां पर जो आंसर हो जाएगा बेटा अब हो जाएगा आर्गन हो जाएगा, ऑर्गन। ऑर्गन सबसे ज्यादा पाई जाती है अर्थ एनवायरनमेंट में अक्रिय गैस। तीनों जवाब गगन रावत ने सही दिए। गगन बहुत बढ़िया। चलो N2 अर्थ में बेटा, अभी आंचल N2 अलग बात हो रही है, नाइट्रोजन एनवायरनमेंट में पाई जाती है, वो एक नॉर्मल गैस है। मैं अभी एनवायरनमेंट की बात नहीं कर रहा था, एनवायरनमेंट में अर्थ में ये अक्रिय गैस की बात कर रहा था। ठीक है, तो आर्गन यहाँ पे आंसर होगा। अच्छा अमित ने पहले दिया था, अच्छी बात है। चलो आगे बढ़ते हैं, दिखा नहीं मुझे। अगला question, bolometer is use to measure. Bolometer का यूज किस लिए किया जाता है? फ्रिक्वेंसी, टेम्परेचर, वेलोसिटी या वेवलेंथ, इनमें से किस किसके यूज किया जाता है बोलोमीटर का? जल्दी से बताओ, बोलोमीटर का यूज किस चीज के लिए किया जाता है? देखते हैं कौन आंसर देता है इसका। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो डेली रूटीन में आते हैं और उनको देख के मुझे बहुत अच्छा लगता है। सो थैंक यू गाइस, आप लोग डेली क्लास करने आते हैं और क्लास को सक्सेसफुल बनाते हैं, क्योंकि आप हैं तो हम हैं, हम हैं तो आप हैं, आप नहीं तो हम नहीं, हम नहीं तो आप नहीं। ठीक है, तो ये दोनों ही लोग एक दूसरे पर डिपेंड हैं। टीचर स्टूडेंट दोनों एक दूसरे के पूरक होते हैं। टीचर और स्टूडेंट, अगर विद्यार्थी नहीं तो टीचर किस बात का, और टीचर नहीं तो विद्यार्थी किस बात का, तो दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। ठीक है, चलिए आगे बताइए। वेलोसिटी आप लोग आंसर दे रहे हैं बोलोमीटर, बोलोमीटर वेलोसिटी कैसे दे रहे हैं बताइए।
बहुत से लोग हैं जो डेली आते हैं, मुझे उन्हें देख के बहुत अच्छा लगता है, उनके नाम देखते हुए भी अच्छा लगता है। सो थैंक यू, दिल से थैंक यू। वाकई में बोलोमीटर का यूज, आप लोगों ने वेलोसिटी लगाया हुआ है तो वेलोसिटी कहाँ से हो जाएगा? कुछ लोग वेवलेंथ लगा रहे हैं, तुक्का मत मारा करो एग्जाम में आए तो। बोलोमीटर बेटा यूज किया जाता है रेडिएशन, रेडिएशन नापने के लिए हीट के द्वारा। जब हीट कोई चीज होती है, कोई भी मेटल या कोई भी चीज हीट होती है, तो हीटिंग से उसमें प्रोड्यूस होता है रेडिएशन, और इस रेडिएशन को नापने के लिए जो यूज किया जाता है वो, वो बोलोमीटर है, जिसमें टेम्परेचर नापते हैं। क्या नापते हैं? टेम्परेचर। तो इसका आंसर यहाँ पे हो जाएगा टेम्परेचर। आप सबने सोचा भी नहीं होगा, इसका आंसर टेम्परेचर होगा। जिसने दिया है वो सही है, नहीं दिया है तो वो भी सही है। चलो जल्दी से बताइए। हाँ, किम जोंग इसने की, इसने की नहीं है, सन की है, वो मुझे पता चल गया। आप भी डेली आते हैं, भवानी शंकर भी डेली रहते हैं। चलिए अच्छी बात है, जित सब लोग आइए, सब लोग क्लास करिए, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी सिलेक्शन लीजिए, क्योंकि आपको मजा नहीं आता होगा साल, दो साल, तीन साल क्लास करने में। कितने साल क्लास करोगे? एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, अरे क्लास कर करके थक जाओगे। एक टाइम ऐसा आएगा, मैं सच बताऊं आपसे, जब कॉलेज में होते हैं ना हम लोग, एक दो मिनट लूंगा मैं आप लोगों के, एग्जैक्टली दो मिनट लूंगा, एग्जैक्टली दो मिनट। जब हम कॉलेज में होते हैं ना, या जब स्कूल में होते हैं, तो लगता है कि सारा ब्रह्मांड हमारा है, अहम ब्रह्मास्मि, हम जो चाहें वो कर सकते हैं। मतलब अगर पूछो आज एक लड़के से जो एट्थ नाइन्थ पढ़ता है कि चंद्रमा पर चढ़ जाओगे, बोले हाँ चढ़ जाएंगे सीढ़ी लगा के, ठीक है देखा जाएगा। इतनी एनर्जी होती है। जैसे इंसान कॉलेज में पहुंचता है उसे थोड़ी रियलिटी का पता चलता है, तब भी उसे लगता है कि नहीं दुनिया अभी कदमों में है, मुट्ठी में तो नहीं है बट दुनिया अभी कदमों में है। कॉलेज निकलने के बाद जब तैयारी वगैरह शुरू करते हैं, जैसे भी साल, दो साल, तीन साल, चार साल बीतने लगते हैं, और जब टाइम होता है, जब कॉलेज निकलने के बाद और एग्जाम में जब एक एक नंबर, दो दो नंबर से रुकने लगता है, कुछ एग्जाम में आप पास जाके रुक जाते हैं, रह जाते हैं, तब लगता है कि यार दुनिया तो हाथ से फिसलने लगी, दुनिया को तो मैं मुट्ठी में समझ रहा था लेकिन दुनिया तो रेत निकली। ठीक है, और दुनिया, दुनिया रेत, रेत जैसी ही होती है, किसी के ना मुट्ठी में रही है आज तक, ना किसी के कदमों में रही है, ना किसी की जागीर रही है। और जितनी भी चीजें हैं, जो जैसी मेहनत कर लिया, इतिहास गवाह है, जो राजा जब तक मेहनत करता रहा तब तक साम्राज्य उसका बना रहा। इसी तरीके से आप जो मेहनत कर लेंगे, जो बच्चे, उनकी नौकरी मिल जाएगी, गवर्नमेंट जॉब हो जाएगी, अधिकारी आप लोग बन जाओगे, SSC, PCS, IAS, UPSC, आप लोग हर जगह जहां भी जाना चाहते हैं वहां पहुंचिए। लेकिन उसके लिए, उसके लिए आपको रियलिटी का सामना करना पड़ेगा। So accept the truth as soon as possible. सच्चाई को जितना जल्दी स्वीकार सकते हैं स्वीकार लीजिए। ये आपको दर्द तो देगा लेकिन गिल्ट नहीं होने देगा। और जब सच्चाई को आप स्वीकारोगे नहीं, टालते रहोगे, टालते रहोगे, टालते रहोगे, और सच्चाई एकदम ऐसे आके खड़ी हो जाएगी, हाँ देखो हम है सच्चाई, और तब आपको रिग्रेट होगा। तो दर्द का इलाज है, दर्द दो महीने तीन महीने में मिटाया जा सकता है, उसकी दवा भी ली जा सकती है। लेकिन अगर रिग्रेट जिंदगी में एक बार हो गया कि काश मैंने पढ़ लिया होता, काश मैंने अपने बीस घंटे दे दिए होते, अगर ये चीज़ जिंदगी में आपसे आ गई ना, तो वो रिग्रेट कभी नहीं जाता। उसका ना तो कोई इलाज है ना कोई उसकी दवा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसलिए जितना जल्दी हो सके पढ़ पढ़ा के ख़त्म करो और एग्जाम निकालो, बढ़िया घूमो घामो, शादी वादी करो और दुनियादारी देखो बढ़िया से, और आगे एग्जाम की तैयारी करनी है तो किसी और की करो। यहाँ पे बताइए एटीएम स्टैंड फॉर, ATM stand for, ATM की फुल फॉर्म क्या है? तो सिंपल बच्चा बच्चा जानता है, automatic teller machine. Automatic teller machine is the correct answer यहां पे हो जाएगा। So A is the correct answer. चलो अगला सवाल बच्चा, the, the, the fuse in our domestic electric circuit melts when the is a high rise in. जो फ्यूज होते हैं हमारे घरों में, फ्यूज यूज किए जाते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट में, वो मेल्ट होते हैं। कब मेल्ट होते हैं? जब कौन सी चीज हाई हो जाती है, इंडक्टेंस, करंट, रेजिस्टेंस या कैपेसिटेंस। एक ऑप्शन और मैं ऐड कर देता हूं यहां पर, एक ऑप्शन और ऐड कर देता हूं, वो ऑप्शन है ई, टेम्परेचर। चलो बहुत बढ़िया, एक ऑप्शन और ऐड कर दिया टेम्परेचर। अब आंसर दो। Resistance, Prince Mishra resistance answer दे रहे हैं। प्रिंस, मुझे आपसे इस आंसर की उम्मीद नहीं थी। और बहुत से लोगों ने बी दिया है, करंट दिया है, ये अच्छी बात है। कुछ लोगों ने रेजिस्टेंस दिया है। देखो यार, सिंपल सी बात ये होती है, V is equal to होता है I R, पहली बात। तो अगर आपने फ्यूज लगाया, सपोज that ऐसे फ्यूज लगाया और इसमें कोई वायर लगाया, ये ये फ्यूज लगाया आपने, तो जो वायर लगाएंगे इसका जो रो होगा, रेजिस्टिविटी होगी मटेरियल की, वो कांस्टेंट होगी। रेजिस्टिविटी, रेजिस्टेंस तो आप नहीं बढ़ा घटा सकते इसका, लेकिन क्या घटेगा इसका, घटेगा आई घटेगा, आई घटेगा, आई बढ़ेगा, यानी कि करंट घटेगा, करंट बढ़ेगा, और करंट घटने बढ़ने से रेजिस्टेंस, उसमें रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा, जिसकी वजह से टेम्परेचर बढ़ेगा, और टेम्परेचर बढ़ेगा जैसे ही ये मेल्टिंग पॉइंट इसको क्रॉस कर जाएगा वैसे ही वो पिघल जाएगा और आपके बाकी की चीजें, बाकी के सर्किट यहाँ से बच जाएंगे। तो करंट के इंक्रीज होने की वजह से रेजिस्टेंस रजिस्टेड या रजिस्टर रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा, घर्षण मतलब एक तरीके से रोक प्रोवाइड करेगा, जिसकी वजह से टेम्परेचर बढ़ेगा और टेम्परेचर बढ़ने की वजह से वो तार पिघल जाएगा। यहां से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, वो भी मैं आपसे पूछ लेता हूं कि जो फ्यूज वायर में, जो घरों में फ्यूज लगते हैं, यहां पर जो वायर यूज हुआ है ये हाई मेल्टिंग पॉइंट का यूज होता है, हाई मेल्टिंग पॉइंट का यूज होता है या बच्चा लो मेल्टिंग पॉइंट का यूज होता है? ये क्वेश्चन पूछा जाता है। High melting point, low melting point, इन दोनों में से कौन सी कैटेगरी का वायर यूज किया जाता है फ्यूज के अंदर? अमित यादव आंसर दे रहे हैं हाई मेल्टिंग पॉइंट। <laughs> बेटा हाई मेल्टिंग पॉइंट का अगर वायर यूज कर दिए, करंट बढ़ा जा रहा है, बढ़ा जा रहा है, हाँ, और करंट बढ़ने के साथ साथ में वो हीट होता चला जा रहा है और वो पिघल ही नहीं रहा है। पता लगा बल्ब में जो ट्रांजिस्टर लगता है वो आपने फ्यूज वायर में लगा दिया, तो वो तो पिघलेगा ही नहीं, टेम्परेचर बढ़ रहा है और बढ़ जा रहा है, अंदर के सारे सारे आपके इलेक्ट्रिसिटी अप्लायंसेस खराब हो जाएंगे। तो हाई मेल्टिंग पॉइंट यूज नहीं करते हैं, लो करते हैं। अमित यहाँ पे आप थोड़े से आज गलत हुए हैं, ठीक है, तो लो मेल्टिंग पॉइंट के वायर यूज करेंगे, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपने आंसर दिया, कई लोगों ने दिमाग से हैंडल किया।
आगे बच्चा देखते हैं इसका answer, question. The cement is made hard with, cement को सख्त बनाया जाता है किसके द्वारा? Dehydration, hydration and the dissociation of the water, या डिसोसिएशन ऑफ वाटर, या पॉलीमराइजेशन, इनमें से किसके द्वारा सीमेंट को हार्ड बनाया जाता है? घर उड़ जाएगा, हिमांशु सही बोल रहे हैं, घर उड़ जाएगा, पता लगा तार फ्यूज पिघल नहीं रहा है। और अच्छा पिघलाना क्यों है? कॉस्मो, कॉस्मोपॉलिटन अलंकिता पूछ रही हैं कि सर पिघलाना, पिघलाना क्यों है? अच्छा पिघलाना क्यों है अलंकिता, मैं बताता हूं क्यों पिघलाना है, इसका आंसर बताइएगा। यहाँ पे आंसर हो जाएगा hydro, hydration and the dissociation of water, इसके थ्रू सीमेंट को हार्ड बनाया जाता है। तो बी आंसर यहाँ पे करेक्ट होगा, जिनका बी है वो लगा दीजिएगा, ठीक है। अब देखो अलंकिता ने पूछा है पिघलाना क्यों है। बच्चा एक बात बताएं आपको होता क्या है, देखो हम बता रहे हैं आपको कि फ्यूज कैसे ही होता है। दो वायर होते हैं इसी तरीके से, वायर गया यहाँ से, एक वायर में यहाँ पे लगा देते हैं फ्यूज और यहाँ से इसको कनेक्ट कर देते हैं। और यहाँ पर होता है सपोज दैट यहाँ पे आप कॉपर का वायर यूज कर रहे हैं, बहुत अच्छी क्वालिटी का, बड़ी केबल यूज कर रहे हैं सपोज दैट, और यहाँ पे एक पतला वायर लगाते हैं, पतला वायर, और यहाँ पे मान लीजिए आपका फ्रिज लगा हुआ है, टेबल लगा हुआ है, फैन लगा हुआ है, इन सब की एक कैपेसिटी होती है, उस वोल्टेज की कैपेसिटी होती है कि उतनी वोल्टेज या एक वोल्टेज के बाद ये सारे अप्लायंसेज आपके खराब हो जाएंगे। सपोज दैट कोई भी ऐसा चीज हुई कि सप्लाई ज़्यादा होने लगी करंट की, कुछ भी होता है, कभी कभी फ्लक्चुएशन वोल्टेज में होता है, इस फ्लक्चुएशन की वजह से करंट जितना चाहिए था उससे ज़्यादा करंट आ गया यहाँ से और इसने पूरा ट्रांसफर कर दिया, तो ये सारे अप्लायंसेज खराब हो जाएंगे। तो इनको बचाने के लिए यहाँ पर फ्यूज लगाया जाता है कि जैसे ही करंट बढ़ेगा ये फ्यूज यहाँ से पिघल जाएगा और पिघलने के बाद ये गल के यहाँ से खत्म हो जाएगा और ये जगह आपकी बच खाली हो जाएगी और ये फ्यूज यहाँ से ब्रेक हो जाएगा इस तरीके से, और करंट आगे पहुंचेगा ही नहीं, जिसकी वजह से आपकी सारी चीजें बच जाएंगी, इसलिए इसको पिघलाना होता है, ठीक है। क्विज का रिजल्ट मैं दे रहा हूँ, क्विज का रिजल्ट अभी दे रहा हूँ मैं आपसे, अभी एक मैसेज भेज देता हूँ बाहर और मंगा लेता हूँ वहां से क्विज का रिजल्ट, कौन पंद्रह लोग हैं। All the four quantum numbers of two electrons in an atom are not the same. It is the law of. सारे जो सारे क्वांटम जो नंबर होते हैं किसी भी इलेक्-, टू इलेक्ट्रॉन्स के एक, एक उसमें सेम नहीं होते हैं एटम में, वो अलग अलग होते हैं। ये किसका रूल है? ये पॉलीज का एक्सक्लूजन प्रिंसिपल ऑफ पॉली है। पॉली ने एक्सक्लूजन प्रिंसिपल दिया, उन्होंने बोला कि अगर दो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन, तो वो इलेक्ट्रॉन एक जैसे क्वांटम नंबर नहीं देते हैं, एन एम एल, ठीक है, तो ये क्वांटम नंबर जो है सेम नहीं होंगे, ठीक है, अलग अलग होंगे। चलिए पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। अगला question, commercial nitric acid is coloured because it contains dissolve. जो वाणिज्यिक नाइट्रिक एसिड होता है वो रंगीन होता है क्योंकि इसमें घुलित होता है। तो नाइट्रोजन नाइट्रिक एसिड में जो घुलित होगा वो घुलित होता है बच्चा, यहाँ से जो केमिकल है उसका नाम है, सिंपल सिंपल जल्दी से बताओ, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड डिजोल्व करते हैं उसमें, NO2 डिजोल्व करते हैं नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, जिसकी वजह से वो हो जाता है कलरफुल यानी कि रंगीन।
ठीक है, चलिए सी करेक्ट आंसर होगा, डी नहीं होगा। कलर लेड इंप्योरिटीज नहीं मिलाते हैं बेटा, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड मिलाते हैं, जिसकी वजह से उसका कलर है वो रंगीन हो जाता है। चलिए नंबरिंग कर रहे हैं आप लोग, आंसर अपने आप को नंबर देते जाइएगा, करेक्ट आंसर पे दो नंबर और निगेटिव पे minus minus zero point five. Milk is a colloidal system, colloidal system होते हैं, जैसे अभी आप साबुन यूज करते हैं वो भी एक कोलाइडल सिस्टम है, कोलाइडल सिस्टम। सोप यूज कर रहे हैं वो एक कोलाइडल सिस्टम है, सोप। बटर बटर खा रहे हैं वो भी एक कोलाइडल सिस्टम है, घी खा रहे हैं वो भी एक कोलाइडल सिस्टम है। और इसके साथ साथ में अगर ग्लिसरीन वगैरह यूज कर रहे हैं, कोई क्रीम लगा रहे हैं, लोशन लगा रहे हैं, वो सारे के सारे कोलाइडल सिस्टम है। तो यहाँ पे बताना है आपको कि milk is a colloidal solution in which, तो water is disperse in fat, fat is disperse in water, इनमें से क्या? ठीक है, तो फैट डिस्पर्स्ड होती है, बसा जल में बिखर जाती है, ये होता है मिल्क का एग्जाम्पल। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला question, the enzyme that converts glucose to ethyl alcohol, ethyl alcohol glucose को कन्वर्ट करता है इथाइल अल्कोहल में, उस एंजाइम का नाम क्या है? Glucose to ethyl alcohol, glucose को इथाइल अल्कोहल में कन्वर्ट करने वाला जाइमेज है, तो जाइमेज कन्वर्ट करेगा ग्लूकोज को इथाइल अल्कोहल में। तीन यहाँ पे और दे रखे हैं, invertase, maltase, diastase. Maltase convert करता है, ब्रेक करता है किसको? माल्टोज को ब्रेक करता है, माल्टोज को ब्रेक करता है माल्टेज, ठीक है। और यहाँ पे स्टार्च से जो माल्टेज में कन्वर्ट करता है वो करता है डायस्टेज, डायस्टेज स्टार्च से कन्वर्ट करता है माल्टेज में, माल्टोज में कन्वर्ट करता है, ठीक है। इस तरीके से आप याद कर लीजिएगा इसको। चलिए इसका आंसर हो जाएगा जाइमेज। आगे देखते हैं, by which organic compound all the oils are known, सभी तेलों को किस नाम से जाना जाता है? तो जितने भी तेल वगैरह पाए जाएंगे, अब वो तेल जाने जाते हैं हाइड्रोकार्बन के नाम के, उनको बोला जाता है हाइड्रोकार्बन। कार्बोहाइड्रेट नहीं बोला जाएगा, ये फैट, कार्बोहाइड्रेट अलग चीज हो गई, फैट की फॉर्म में या फैट से जो फॉर्म होती है एनर्जी मिलती है वो कार्बोहाइड्रेट हो गई, फैट से एनर्जी मिलती है दोनों से। प्रोटीन अलग हो गई, ईस्टर अलग हो गया, तो इसको हाइड्रोकार्बन नाम से जानते हैं सभी तेलों को। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चा, अगला question, the acid use in the lead storage cells. तो लेड स्टोरेज सेल्स की जब भी बात की जाए तो इनके लिए जो एसिड यूज होता है वो एच टू एस ओ फोर होता है, क्योंकि ये रिएक्ट नहीं करते हैं आपस में, रिएक्ट नहीं करते हैं आपस में, इस वजह से। तो लेड स्टोरेज सेल्स में यूज होता है सल्फ्यूरिक एसिड। और इसी क्वेश्चन को जस्ट उल्टा करके पूछा जाता है कि सल्फ्यूरिक एसिड को स्टोर करने के लिए किसका यूज किया जाता है, तो अगर उल्टा पूछा जाएगा तो आंसर हो जाएगा इसका लेड हो जाएगा यहाँ पे आंसर। तो एक क्वेश्चन दो तरीके से पूछा जाता है। कार्बन क्या होता है सर? अनुपम मिश्रा पूछ रहे हैं कार्बन क्या होता है। हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन बेटा देखो दो चीजें होती हैं, एक हाइड्रोजन होता है, एक कार्बन होता है। तो कार्बन और हाइड्रोजन के जो कंपाउंड होते हैं मिले जुले, जो कार्बन हाइड्रोजन से मिलके बनते हैं उनको बोलते हैं हम लोग हाइड्रोकार्बन, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा डी, सल्फ्यूरिक एसिड। चलिए आगे बढ़ते हैं।
मिल्क टेस्ट सावर, दूध को खुले में कुछ समय तक रखने पर खट्टा स्वाद आता है। Milk taste sour when kept in the open for some time due to the, तो जब भी कभी मिल्क सावर की बात आए, मिल्क से दही बनने की बात आए, तो this is by the bacteria जिसको बोलते हैं lactobacillus. Lactobacillus is the bacteria, lactobacillus एक बैक्टीरिया होता है, वो बैक्टीरिया इसमें बढ़ जाता है बहुत बड़ी मात्रा में, और इस बैक्टीरिया की वजह से एक एसिड प्रोड्यूस होता है जिसको बोलते हैं लैक्टिक एसिड, और इस एसिड की वजह से जो दूध होता है वो खट्टा हो जाता है। तो दिस इज द प्रोसेस, दूध को खट्टा होना, दूध फटना, दूध से दही बनना, वो इसी बैक्टीरिया के कारण होता है। ठीक है, चलो चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन बच्चा, the long range potential of nuclear energy in India depends on its reserve of. India की जो न्यूक्लियर एनर्जी है वो कितनी रहेगी, कितनी ज्यादा नहीं, वो किस पे डिपेंड करेगी? तो न्यूक्लियर एनर्जी बनेगी किससे? वो बनेगी बेटा यूरेनियम से बनेगी, और यूरेनियम का ही भंडार डिसाइड करेगा इंडिया में न्यूक्लियर एनर्जी का भविष्य कितनी होगी कितनी नहीं होगी। So B is the answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। गौरव शर्मा, आपका कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए आप, मैं बता दूंगा। अगला question, which of the following gases will effuse out of football bladder most quickly? तो ब्लैडर में जो हवा भरी होगी, अगर हवा हम भरते हैं ब्लैडर में तो सारी हवाएं होंगी, जो बाहर सबसे पहले कौन निकलेगी? तो सबसे जो हल्की गैस होगी वो बाहर निकलेगी। हाइड्रोजन सबसे हाइड्रोजन सबसे पहले बाहर निकलेगी, ठीक है, हाइड्रोजन सबसे पहले बाहर निकलेगी, हीलियम नहीं निकलेगी। आपके आंसर हो सकते हैं कि हीलियम, लेकिन हाइड्रोजन निकलेगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Atomic theory of matter was given by, पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? तो एटॉमिक थ्योरी दी थी डाल्टन ने, डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी। डाल्टन ने सबसे पहले एटॉमिक थ्योरी दी, उसको बोलते हैं डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, नाम से ही है डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी, डाल्टन नाम से ही है। तो ये देने वाले कौन थे? डाल्टन थे। एवोगैड्रो ने नंबर दिया, एवोगैड्रो नंबर जिन्होंने एक मोल में नंबर बताया कि एक मोल में कितने कितने एटम्स होंगे, 6.03 इंटू टेन पावर 23 एक मोल में। न्यूटन ने न्यूटन लॉ दिया, पास्कल ने पास्कल का लॉ दिया, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आ जाएगा Dalton atomic theory, B is the correct answer. चलो आगे बढ़ते हैं। The question is the fundamental particles that composed on atom are, परमाणु मतलब जो अणु होता है, एटम होता है, उस पर बनने वाले जो मौलिक कण हैं वो कौन कौन से हैं? तो जो अणु है वो तीन से मिलकर बनेगा, electron, proton, neutron. Electron, proton, neutron से मिलकर बनेगा। तो प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन कहाँ पे हैं? ये रहे आपके इधर, ठीक है। तो कोई भी एटम है अगर, तो उसके सेंटर में पाए जाएंगे, सेंटर में प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, जो कि बताता है मास नंबर, मास नंबर बताएगा प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, और उसकी ऑर्बिट में पाए जाएंगे इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, ठीक है, जो कि बताएगा उसका एटॉमिक नंबर बताएगा। क्या बताएगा? Atomic number. तो इलेक्ट्रॉन जितने हो उतने एटॉमिक नंबर, मास नंबर होगा प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, ठीक है। चलिए, Next question, which of the following is not a nucleon? निम्नलिखित में से कौन सा एक न्यूक्लियॉन नहीं है? प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन या पॉजिट्रॉन? न्यूक्लियॉन सब समझिएगा, न्यूक्लियॉन जल्दी से बताओ बेटा। गगन क्या क्वेश्चन है आपका? फिर से फिर से डाल दीजिए गगन क्वेश्चन आपका, जो भी क्वेश्चन है फिर से पूछ लीजिए। अनुपम मिश्रा ने डी आंसर दिया है, पॉजिट्रॉन दिया है आंसर। गौरव अपना आंसर फिर से बोल दीजिए। गौरंग शर्मा, गौरंग शर्मा आपका मुझे क्वेश्चन नहीं मिला, आप क्वेश्चन मुझे फिर से भेज दीजिए, मैं आपका आंसर बता दूंगा। देखो एक चीज याद रखिएगा, मैंने अभी भी बताया आपका कि अगर एटम है उसका एक न्यूट्रॉन, उसका न्यूक्लियस है, उस न्यूक्लियस में पाए जाएंगे प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन और पॉजिट्रॉन भी होता है। तो ये तीनों के तीनों, एक प्रोटॉन और न्यूट्रॉन और पॉजिट्रॉन, ये पाए जाएंगे न्यूक्लियस में। लेकिन इलेक्ट्रॉन होता है बाहर की ऑर्बिट में, ये न्यूक्लियस में नहीं होता है। तो इलेक्ट्रॉन जो होगा वो न्यूक्लियॉन नहीं होगा। न्यूक्लियॉन मतलब जितने भी चीजें न्यूक्लियस में रहती हों, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर होगा इलेक्ट्रॉन। अगला question, according to Rutherford atomic model the electron inside an atom और रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के अनुसार परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं स्टेशनरी, सेंट्रलाइज, नॉन स्टेशनरी या नन ऑफ दीज। हाँ मुझे भी लग रहा है मयंक नाम चेंज करके आया है, जो तो गौरंग है ना, ये मयंक नाम चेंज करके आया है और इतने सवाल पूछ रहा है। मयंक भाई एक सवाल बताइए अपना, आप आपका सवाल का आंसर दे देते हैं। मयंक और गौरंग जो भी हैं आप। According to Rutherford atomic model electron inside in atom are, देखो जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना स्टेशनरी नहीं होते हैं, मतलब समझिएगा इसका सेंट्रलाइज मतलब केंद्रीकृत। आप सब लोगों को पता है कि इन्होंने बताया था कि न्यूक्लियस में इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो सेंट्रलाइज तो नहीं होंगे, इलेक्ट्रॉन सेंट्रलाइज नहीं होंगे। फिर स्टेशनरी मतलब एक यहां बैठा हुआ है तो यहीं बैठा हुआ है, यहां बैठा हुआ है तो यहीं बैठा हुआ है, तो ऐसे एक जगह बैठे तो है नहीं। पहली बात तो ये घूम रहे हैं ऑर्बिट में, ऑर्बिट में घूम रहे हैं। दूसरी बात स्पिन मोमेंटम कर रहे हैं, अपनी जगह पे ठुमके लगा रहे हैं। तो जो ठुमके लगाने वाला पार्ट है, ठुमके लगाने वाला ऐसे ऐसे हिलते हैं, ऐसे करके ऐसे ऐसे घूमते रहते हैं, ठुमके लगाने वाले पार्ट, तो ये भी कर रहे हैं। तो दो तरीके के मोशन होंगे, होंगे इलेक्ट्रॉन के, तो स्टेशनरी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो क्या हो जाएगा, नॉन स्टेशनरी, गैर स्थिर, स्थिर नहीं है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया बेटा, स्टेशनरी नहीं होंगे, स्थिर नहीं होंगे, जो भी स्थिर आंसर दे रहा है वो स्थिर मत लगाइएगा, घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं। तो सवाल आपके सामने है, the gas use in the artificial ripening of fruit, fruit की राइपनिंग मतलब फ्रूट को पकाने में कौन सा गैस यूज करते हैं, तो वो यूज करते हैं एसिटिलीन। और ये केमिकल मेथड होता है, केमिकल मेथड, कच्चे फलों को तोड़ा जाता है, जैसे आपका बनाना हो गया, बनाना, मैंगो, और भी कई सारे फल हैं, अमरूद, गुआवा हो गया, इन सबको तोड़ के पकाया जाता है, मीठा किया जाता है, किसके मदद से? एसिटिलीन की मदद से, ठीक है। आ, क्या आंसर आया आपका, क्या क्वेश्चन आया इनका, मैं देख लेता हूँ। क्वेश्चन इनका ये है, कॉस्मो मेरा मोबाइल डिस्चार्ज हो गया है भैया का लैपटॉप है मैं। अच्छा ये मयंक ही है, ये मयंक ही है, पकड़ा गया, हमको लगा तो गौरंग कोई और है, ये मयंक ही है यार, अच्छा पकड़ा कलंकिता, तुमने अच्छा पकड़ा, चलो अच्छी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। एसिटीन इथाइलिन भी यूज होता है, बहुत बढ़िया। Major portion of the earth crust is mainly constituted by, भूपर्पटी का अधिकांश भाग मुख्यतः किसके द्वारा निर्मित होता है? Oxygen and the iron, oxygen and the silicon, silicon and the iron, silicon and the aluminium. अरे कोई बुराई नहीं है मयंक, गौरंग, गौरंग बुरा मत मानो बच्चा, आप सवाल पूछो ना, मैं बोलता रहा हूं, आप, आप अपना सवाल पूछो, दूसरों को जवाब क्यों दे रहे हो? कॉस्मो ऐसा ही है, कॉस्मो दया है। Major portion of the earth crust is mainly constituted by, answer क्या क्या आ रहे हैं लोगों के देख लें, डी आंसर आ रहे हैं, बी आ रहे हैं, अलग अलग आंसर आ रहे हैं सबके, किसी के सी भी आ रहे हैं, सी आंसर दे रहे हो, आयरन भी दे रहे हो, एल्युमिनियम भी, सिलिकॉन भी दे रहे हो, अमित यादव एल्युमिनियम सिलिकॉन। अच्छा किसकी बात कर रहे हैं? अर्थ क्रस्ट की बात करी जा रही है, भूपर्पटी की। तो अर्थ क्रस्ट में सबसे ज्यादा पाई जाती है ऑक्सीजन, और कितने परसेंट पाई जाती है ऑक्सीजन, कोई भी बताएगा कमेंट बॉक्स में, नहीं बताएगा कोई बात नहीं, मैं बता देता हूं। ऑक्सीजन मिलेगी कितनी, 46% के आसपास। इसके बाद सिलिकॉन मिलेगी, सिलिकॉन, ये सिलिकॉन मिलेगी आपको लगभग लगभग छियालीस का आध, छप्पन का आधा, अट्ठाईस परसेंट के आसपास, अट्ठाईस परसेंट के बाद। इसके आ-, इसके बाद मिलेगा एल्युमिनियम, और ये मिलेगा एल्युमिनियम आपको लगभग लगभग 8.2% के आसपास। तो ये तीन टॉप मोस्ट एलिमेंट हैं जो पाए जाएंगे अर्थ क्रस्ट में, पहले पे ऑक्सीजन, दूसरे पे सिलिकॉन 28% और तीसरे पे एल्युमिनियम। तो आप देख लो, oxygen and the iron, oxygen and the silicon, तो पहले पे ऑक्सीजन, दूसरे पे सिलिकॉन, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल समझो क्या पूछ रहा है, अर्थ क्रस्ट की बात कर रहा है, कोर में थोड़ी नहीं पूछ रहा जो आप आयरन लगा रहे हैं। निकिल और आयरन जिसको नीफे बोलते हैं, तीन तरीके की प्लेटें पाई जाती हैं अर्थ में, ये भी नोट कर लीजिएगा। पहले सवाल देख लीजिए, इसका बी आंसर है। आप लोग कंफ्यूज पता कहां से होते हैं? कंफ्यूज होते हैं यहां से, क्योंकि आपको पता है कि तीन चीजें हैं, जैसे आपका अर्थ हो गई, ये कोर हो गया, तो यहां पे तो नीफे है, निकिल और निकिल और आयरन भरा पड़ा है। फिर आपका पाई जाएंगी दो टाइप की प्लेट और पाई जाती हैं जिसको बोलते हैं सियाल और सीमा, सियाल और सीमा। तो ये हो गया एल्युमिनियम, ये हो गया मैग्नीशियम, और सिलिकॉन तो तब भी दोनों में है, यहाँ भी सिलिकॉन है, यहाँ भी सिलिकॉन है। कोर में आपका नीफे है ना, बाकी तो सिलिकॉन, एल्युमिनियम, सिलिकॉन, मैग्नीशियम ही है ना, तो सिलिकॉन आपका दूसरे नंबर पे है, ठीक है। और ऑक्सीजन आपकी पहले नंबर। क्रस्ट की बात करेगा तो ऑक्सीजन आएगा आएगा, क्योंकि क्रस्ट में आपका जब देखा होगा जितने भी जानवर जंतु जितने भी रह रहे हैं वो सब क्रस्ट में ही तो हैं सारे के सारे, ठीक है। चलो The most abundant metal in the earth crust, पृथ्वी की पपड़ी में सबसे प्रचुर मात्रा में क्या पाया जाता है? जिंक, कॉपर, एल्युमिनियम या आयरन। ज्योग्राफी आ गई ऋतिक गुप्ता, ज्योग्राफी में शुरू कर रहा हूँ ना मंडे से, दोनों फॉर्म में शुरू हो रही है, स्टडी lab पे भी शुरू हो रही है, जो यूपी ट्रिपल एस सी यूपीएसआई के बैच है तो वो सभी सब्जेक्ट के लिए, सभी एग्जाम के लिए है, कर सकते हैं आप लोग जहाँ जहाँ जीएस आती है। तो ज्योग्राफी वहाँ पे मैं क्वेश्चन और और थ्योरी दोनों स्टार्ट करूंगा। और चार बजे जो lab पे जो सीरीज चल रही है आपके लूसेंट थाउजेंड क्वेश्चन, यहाँ पे क्वेश्चन वाइज शुरू करूंगा, तो दोनों काम हो जाएंगे आप लोगों के, मजा आने वाला है। एल्युमिनियम, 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 अभी अभी बताया था आप लोगों को कि 46% ऑक्सीजन और 28% के आसपास, ऐसे याद रखिएगा, देखो इसको याद कैसे रखेंगे, 46% ऑक्सीजन, 46 में 10 और जोड़ दीजिए 56, इसका आधा कर दीजिए 28, 28 का 8 ले लीजिए और ये 8% आ जाएगी, एल्युमिनियम आ जाएगी। क्या आ जाएगी? एल्युमिनियम आ जाएगी, ठीक है, ऐसे याद रखिएगा इसको। 56 का आधा 28, 28 का 8 ले लिया एल्युमिनियम, तीनों आपको याद हो जाएंगे इस तरीके से। चलो बहुत अच्छा बच्चा, आज स्पीड सही थी, एक घंटे में 50 पहुंच गए आप लोग। The most abundant element on the earth crust, अब ये सवाल ऐसे भी पूछ देंगे आपके, 2015 में पूछा गया है, कैल्शियम, सिलिकॉन, ऑक्सीजन या, या nitrogen. The most abundant element on the earth crust. Sakshi Arya दिमाग सुन्न हो गया, कोई बात नहीं। O two. गौरंग शर्मा, हिस्ट्री में दिक्कत हो रही है, क्या करूं? बेटा क्लास चलती है ढाई बजे और कब से क्लास चल रही है स्टडी lab पर, आपको आना चाहिए था वहां पर। वहां पर तो हिस्ट्री में एकदम डिटेल थ्योरी वाइज पढ़ा रहा हूँ, आप कर लीजिए जिनकी जिनकी हिस्ट्री वीक है, मैं तो कब से इन्वाइट कर रहा हूँ सब लोगों को। तो ढाई बजे स्टडी lab पर आपकी क्लास आती है, टेलीग्राम जो ग्रुप आपने ज्वाइन कर रखा है at the rate my study lab, वहाँ पर नोटिफिकेशन भी आता है, उसको देखिए आप लोग, ग्रुप में एक्टिव रहा करिए। हिस्ट्री क्लास चल रही है आप लोगों की, आज ही मैंने मुगल पीरियड स्टार्ट किया था, कल भी पढ़ाऊंगा मुगल पीरियड, उसको कर लीजिए। द मोस्ट अबंडेंट, तो इसमें ऑक्सीजन हो जाएगा पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर सिलिकॉन हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं बच्चा। Match stick uses the allotrope of phosphorus. Phosphorus का जो एलोट्रॉप होंगे, रेड फास्फोरस और ब्लैक फास्फोरस एलोट्रॉप्स होते हैं फास्फोरस के। इसमें माचिस के ऊपर जो यूज किया जाता है वो यूज किया जाएगा रेड फास्फोरस, लाल फास्फोरस, ठीक है। So this is the answer. चलिए पारुल, पारुल जी आप भी अपना क्वेश्चन पूछ लीजिए, क्या क्वेश्चन है, मैं देख के आंसर दे दूंगा जब देना होगा। आप अपना क्वेश्चन डाल दीजिए। यहाँ पे देखिए, most abundant inert gas in the atmosphere. Atmosphere में इनर्ट गैस कौन सी होती है सबसे ज्यादा, जल्दी से बताओ।
Most abundant inert gas in the atmosphere. Parul Parul zero eight, अपना क्वेश्चन तो बताओ बेटा, आंसर किस चीज का दूं मैं? क्वेश्चन बता दो बच्चा, मैं आंसर दे दूंगा। Most abundant inert gas in the atmosphere, तो एटमॉस्फेयर में जो अबंडेंट गैस पाई जाती है, helium helium helium. Nidhi helium answer दे रही हैं, लेकिन बाकी लोग आर्गन दे रहे हैं, तो बाकी लोग सही हैं, ऑर्गन सही है। ऑर्गन सबसे ज्यादा पाई जाती है इनर्ट गैस में। किसमें? इनर्ट गैस में। यहां पर कई लोग कंफ्यूज हो सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। इनर्ट गैस, अक्रिय गैस अलग होती है। नाइट्रोजन पाई जाती है वैसे सबसे ज्यादा नाइट्रोजन, जो कि 78% होती है। ऑक्सीजन पाई जाएगी वो 21% होगी, और आर्गन पाई जाती है इनर्ट गैस में सबसे ज्यादा। कोई भी कमेंट बॉक्स में ऐसा कोई है साइंस का स्टूडेंट तो तुरंत कमेंट करके बताए कि कितने परसेंट, जैसे इस तरीके से 78% नाइट्रोजन है, 21% ऑक्सीजन है, तो कितने परसेंट इनर्ट गैस पाई जाती है एटमॉस्फेयर में। कोई भी ऐसा जिसकी जिसको लगता है कि साइंस बहुत तेज है, तुरंत बताए एकदम से। गूगल मत करिएगा, कसम है माता रानी की, गूगल मत करिएगा बच्चा। ब्लैक भी होता है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अभी कोई आंसर नहीं दे रहा है यहाँ पर। ग्यारह percent, zero point two three percent, अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है। जीरो पॉइंट एट परसेंट आर्गन, अरे जीरो पॉइंट नाइन सुमन घोष जी बारह percent, zero point two percent I think. मेरे जो आंसर आप लोगों के आ रहे हैं, तो यह ध्यान रखिएगा कि टोटल इनर्ट गैस लिख लीजिए, अगर नहीं लिखा है आप लोगों ने, क्वेश्चन पूछा जा सकता है यहाँ से कि टोटल जो इनर्ट गैस है, जितनी भी गैस एटमॉस्फेयर में, उसका जो परसेंटेज पाया जाएगा zero point nine eight three percent total जो इनर्ट गैस पाई जाएंगी। और इसमें भी जो आर्गन पाई जाएगी सबसे ज्यादा, वो पाई जाएगी जीरो पॉइंट जीरो जीरो आठ परसेंट। आठ है या अठारह? अठारह, आठ नहीं होगा, zero point zero zero, zero point zero zero, ये होगा अठारह बेटा, ठीक है। ये नोट कर लीजिएगा डेटा, नोट कर लिया डेटा, हटाऊं इसको मैं आगे। Who was the inverters inverters of the frozen foods? Frozen food या जो जमे मतलब जो पदार्थ होते हैं, खाद्य पदार्थ जो जमे हुई अवस्था में मिलते हैं आपको, फ्रोजन फूड्स इसको कहा जाता है। फ्रेंच फ्राइज भी आने लगी हैं, चिकन भी आते हैं, चिकन नगेट्स भी आते हैं, बर्गर्स के कई सारी चीज़ें आती हैं जो फ्रोजन आती हैं। उनको इन्वर्टर कौन थे, इन्होंने किसने खोज की, तो उसके इन्वर्टर बताने आप लोगों को। मैंने कल होमवर्क भी दिया था आप लोगों को कि जितने भी इन्वेंशंस और डिस्कवरी हैं ये आप याद कर लीजिएगा। कितने लोग हैं जिसने याद किया, दिल पे हाथ रखे बताइएगा। कितने लोगों ने जो मैंने होमवर्क दिया था वो किया? कल भी बोला था, परसों भी बोला था। इन्वेंशन और डिस्कवरी आप याद कर लीजिएगा, यहाँ से सवाल पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे होंगे कौन?
Bird's eye, bird's eye, Clarence bird's eye, bird से ने आपका इसका फ्रोजन फ्रूट का इन्वेंट किया। यहाँ पे आंसर होगा B is the correct answer. Amit Yadav आपका आंसर करेक्ट है B, you are absolutely right. बाकी बहुत सारे लोग गलत हैं। आई होप कि 80% लोगों का ये आंसर जो है वो गलत गया होगा। देखते हैं आज की 100 में से 100 किसके सही होते हैं। जिसके सही, जिसके भी सही हो गए, जिसके भी 100 में से सही हो गए, उससे मैं देखता हूँ कुछ ना कुछ करता हूँ उसके लिए। Which of the following are longest cells of human body? अब देखो यहाँ से पूछा जाएगा longest cell of human body. अभी लार्जेस्ट सेल से पूछा गया था, अब लॉन्गेस्ट सेल भी पूछा जा सकता है। घुमा फिरा के आंसर ऑप्शन चेंज कर देते हैं, तो यहाँ पे भी नर्व सेल आएगा। लार्जेस्ट होता तो ओवम हो जाता है यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who pioneered diagnostic ultrasound? Diagnostic ultrasound का बीड़ा मतलब इसकी खोज किसने की, बीड़ा किसने उठाया, ये नहीं होगा, किसने उठाया नहीं होगा, किसने खोज की डायग्नोस्टिक अल्ट्रासाउंड की। चलिए जल्दी से बताइए बच्चा। Who pioneered diagnostic ultrasound? Ultrasound की खोज करने वाले थे इयान डोनाल्ड। मैंने कहा तो डोनाल्ड ट्रंप से याद रखिएगा, डोनाल्ड ट्रंप से, डोनाल्ड ट्रंप से याद रखेंगे Ian Donald. Ian Donald is the ultrasound के, अल्ट्रासाउंड खोजने वाले इंसान, ठीक है। B is the correct answer. Donald याद रखिएगा, डोनाल्ड से याद रखिएगा, डोनाल्ड ने भारत का अल्ट्रासाउंड किया तो डोनाल्ड से याद रखिएगा। चलिए बहुत बढ़िया। अगला question, which of the following bacteria is responsible for the formation of curd? दही के निर्माण के लिए कौन सा बैक्टीरिया जिम्मेदार है? तो दूध को जो खट्टा करने के लिए एसिड जो जिम्मेदार है लैक्टिक एसिड, वो किस किस बैक्टीरिया की वजह से? लैक्टोबैसिलस। तो लैक्टोबैसिलस यूज किया जाता है, ये बैक्टीरिया जो दूध से दही बनाता है। यहीं पे आपसे पूछूं कि जो ब्रेड बनाने के लिए यूज होता है वो क्या यूज होता है, तो ईस्ट दे रखा है, खमीर। खमीर जो है वो यूज किया जाता है ब्रेड बनाने के लिए, आटे को सॉफ्ट करने के लिए उसको यूज किया जाता है ब्रेड या या खमीर, ठीक है, ईस्ट। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। How does a unicellular organism reproduce? कल कल हिंदी वाले सर पढ़ा रहे थे, विनय सर पढ़ा रहे थे, उसमें भी था कि स्वयंभू किसको बोलते हैं, जो यूजर हैं उनको स्वयंभू बोलते हैं। तो स्वयंभू मतलब जो खुद से जनरेट हुआ हो। तो जो यूनिसेलुलर होते हैं, यूनिसेलुलर का मतलब होता है जिसमें एक सेल हो, क्या हो, एक सेल हो, single cell organism, amoeba, paramecium, ये सब सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म आते हैं। इन कैसे अपना रिप्रोडक्शन करते हैं, कैसे अब रिप्रोड्यूस करते हैं, तो इनकी जो एक सेल होती है वो डिवाइड हो जाती है दो सेल में, फिर दो डिवाइड होंगी चार में, चार डिवाइड हो जाएंगी, ऐसे करके डिवाइड होती है, जिसको बोलते हैं हम लोग सेल डिवीजन या कोशिका विभाजन, ठीक है। और ये एक ऐसा नहीं होता कि दोनों एकदम से अलग हो गई, ऐसा नहीं होता है। धीरे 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 क्या होता है, एक सेल ऐसे होगी यहाँ पर, यहाँ से करके फिर वो सेल ऐसे करके टूटेगी, यूं ऐसे करके ये ऐसे बनेगी, फिर वो धीरे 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 ऐसे करके ये ये, ये और एकदम फिर अलग हो जाएंगी दोनों, ऐसे करके बनता है सेलुलर सिस्टम का, ठीक है, सेल डिवीजन।
चलिए आगे बताइए बच्चा। The male sex accessory ducts include vasa efferentia, epididymis, vas deferens and and कौन सा? पुरुष सेक्स एक्सेसरी डक्ट्स में वसा इन्फ्रेंटिया, एपिडिडिमिस, वॉस डिफरेंस और क्या शामिल है? तो जब भी कभी सेक्स एक्सेसरी ऑर्गन्स की बात की जाए तो वहां पर ये टेस्टिस भी आ जाएंगे, rete testis. B is the यहाँ पे आंसर होगा करेक्ट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, NaCl has, NaCl में कौन सा बॉन्ड होगा? Non polar bond, polar covalent bond, metallic bond या आयनिक बॉन्ड। तो जो NaCl होगा, NaCl को अगर ब्रेक करें तो सोडियम का जो वैलेंसी होती है वो होती है एक और Cl की होगी तो Na, इसको आउटर मोस्ट सेल में होगा एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन होता है, और Cl क्लोरीन, इसके आउटर मोस्ट सेल में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसको एक चाहिए होता है, ये एक छोड़ देता है, तो Na plus Cl minus, ये दोनों जो बॉन्ड कहलाएंगे वो आयनिक बॉन्ड कहलाएंगे। कौन से बॉन्ड? आयनिक बॉन्ड कहलाते हैं NaCl, Na plus Cl minus. तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आयनिक बॉन्ड। ठीक है, पारुल, पारुल पहल जीरो आठ बोल रही है ओवम क्या होता है, रिपीट कर दो। अच्छा ओवम क्या होता है ये आपको नहीं पता, मैं बता दे रहा हूँ। आयनिक बॉन्ड होगा बेटा। ओवम जो होता है, ओवम, ओवम जो ओवरी, ओवरी में बनते हैं, ओवरी जैसे होती है ना फीमेल्स की ओवरी, ठीक है, ओवरी, ठीक है, तो ओवरी में यहाँ पर एग्स बनते हैं, एग्स, वो एग्स जब सिक्रीट होते हैं यहाँ से एग बनते हैं, उस एग को बोलते हैं, वो एग जो बोला जाता है उसको बोलते हैं हम लोग ओवम। ठीक है, और इसी ओवम से जाके मिलता है स्पर्म, जिसके बाद बनता है जाइगोट, एम्ब्रायो बन, जाइगोट बनेगा जाइगोट, और इसी जाइगोट के बाद बनेगा एम्ब्रायो। ठीक है, तो this is the, this is the sequence of the ovum, sperm. ठीक है पारुल, समझ गए आप। फीमेल, फीमेल में जो एग बनता है उसको बोलते हैं ओवम, और मेल में होता है उसको बोलते हैं स्पर्म। अब मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म ग्रोज बाय, बहुकोशिकीय जीव किसके द्वारा बढ़ते हैं? ना ना, जेनिटल पार्ट ऑफ फीमेल नहीं, genital part is different thing. Aanchal Singh, genital part नहीं बोल सकते, ovum is not a genital part. ठीक है, जेनिटल पार्ट अलग हो गए, जेनिटल पार्ट हो गया, यूटेरस हो गया, वेजाइना हो गया, ये सब जेनिटल पार्ट कहलाएंगे। ठीक है, चलिए जल्दी से बताइए, multicellular organism grows by, multicellular organism किसके द्वारा ग्रो करेंगे? तो इसका भी सेम ही चीज है, ये भी सेल डिवीजन से ही ग्रो करते हैं, सेल डिवीजन। ठीक है, चलो आगे बढ़े। DNA fingerprint is used to identify, तो डीएनए आइडेंटिफाई किए जाते हैं क्योंकि डीएनए से जो हेरेडिटरी कैरेक्टर्स होते हैं, हेरेडिटरी हेरेडिटरी करेक्टर्स, कैरेक्टर्स या जिसे बोलें कि जितने भी वंश वाली चीज़ें हैं, जैसे आपके पिता से मिलना, पिता का परदादा से मिलना, वो सब जो जीन्स होते हैं वो ट्रांसफर होते हैं, जीन्स बोलते हैं, वो डीएनए के थ्रू ट्रांसफर होने तो डीएनए मैच किए जाते हैं माता पिता का पता लगाने के लिए। रेपिस्ट या कोई भी ऐसा क्रिमिनल है जिसने कोई क्राइम किया है तो उसका कहीं पर अगर कोई बाल रह गया है, कहीं पर ब्लड का कोई थक्का जम गया है, तो ब्लड और बाल इन सबसे पता लगाया जाता है। किसी भी क्रिमिनल, रेपिस्ट या चोर कोई भी हो सकता है, थीप्स दोनों हो सकते हैं। तो ऑल ऑफ द एबव यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। सो डी या all of the above is the correct answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Penicillin was discovered by, penicillin को डिस्कवर करने की खोज या पेनिसिलिन को खोज किसने की, डिस्कवर किसने किया? साक्षी आर्या सर मुश्किल हो रहा है देखना, क्या मुश्किल हो रहा है बेटा साक्षी, समझ नहीं पा रहा हूं आप क्या कहना चाह रही हैं, जल्दी से बता दीजिए। प्रोजेस्टेरोन क्या है? Progesterone, what is progesterone? Gaurang Sharma, Mayank ने पूछा है ये सवाल। चलो अच्छी बात है, ये भी बता देता हूँ। यहाँ पे आंसर हो जाएगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। फ्लेमिंग अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने आविष्कार किया पेनिसिलिन का, और पेनिसिलिन का जो यूज होता है ये यूज किया जाता है जितनी भी डिसीजेज हैं। सवाल ये पूछा जाएगा कि पेनिसिलिन का यूज किस लिए किया जाता है, वायरस से होने वाली बीमारियों के लिए, बैक्टीरिया से होने वाली बीमारियों के लिए, फंगस से या ईस्ट से। तो बैक्टीरिया, बैक्टीरिया से जितनी भी बीमारियां होती हैं उसके लिए यूज किया गया था, पेनिसिलिन का यूज किया जाता था। और सबसे पहले यूज होता था ये टीबी वगैरह की बीमारी जो होती थी, टीबी, इसमें भी यूज किया जाता था पेनिसिलिन, अभी यूज नहीं हो रहा है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Dengue is spreaded by, dengue किसके द्वारा फैलता है? तो डेंगू फैलता है मस्किटो द्वारा, जिसको बोलते हैं मादा एनाफिलिस। ये आप याद रखिएगा, dengue is spreaded by the spreaded by the mosquito. ठीक है, बहुत आसान सवाल था ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which bacterial strain developed from natural isolates by genetic manipulations can be used for treating oil spills? कौन सा जीवाणु स्ट्रेन तेल रिसाव के उपचार के लिए उपयोग किया जाता है? एग्रोबैक्टीरियम, क्लोस्ट्रीडियम, नाइट्रोसोमोनस या स्यूडोमोनस। ये मैं करा चुका हूं क्लास, अगर आपको और डिटेल में देखना है तो आप जाइएगा क्लास में। ये होता है Pseudomonas, Pseudomonas, D is the correct answer. Pseudomonas का यहाँ पे यूज किया जाता है। ठीक है, चलिए वायरसेस क्या हैं? सेलुलर, असेलुलर, यूनिसेलुलर या बहुकोशिकीय, ये पूछा गया है। तो सेलुलर मतलब होता है जिसमें सेल हो, सेल या कोशिका हो, जिसको बोलते हैं सेलुलर, जो सेल डिवीजन भी करता हो और भी जितनी भी सेल की एक्टिविटीज हैं वो सेल जैसे बिहेव करता हो। असेलुलर वो होते हैं जिसमें सेल और कोशिका होती ही नहीं है, सेल कोशिका नहीं होती उसको बोलते हैं असेलुलर। यूनिसेलुलर वो होते हैं जिसमें एक सेल होता है, और मल्टी सेलुलर वो होते हैं जिसमें मल्टी सेल मतलब दो या दो से, दो या दो से उससे ज्यादा, सेल्स हो तो उसको बोलते हैं मल्टी सेलुलर, ठीक है। तो एक सेल यूनिसेलुलर, बहुत सारी सेल मल्टी सेलुलर, कोई सेल नहीं तो असेलुलर अकोशिकीय, और सेल हैं तो सेलुलर। तो वायरस के अंदर सेल्स नहीं होती हैं, वो सेलुलर नहीं होते हैं, वो सेल डिवीजन नहीं कर पाते हैं, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा acellular. B is the correct answer. चलिए डी नहीं होगा बेटा, नैन्सी नैन्सी चार दे रही है डी। मल्टी सेलुलर नहीं होता बेटा, मल्टी सेलुलर हो गया जिसमें बहुत सारी सेल्स हैं, मल्टी सेलुलर नहीं होगा। संध्या राय का भी मल्टी सेलुलर आ रहा है, मल्टी सेलुलर नहीं होता है बेटा। ये किसी की बॉडी में जाने के बाद जाने के बाद वहां पर रहने के बाद ये उस बॉडी से ही बनवाता है अपनी जैसी चीजें, तो वहां पर ये डिवाइड होता है, अलग अलग चीजों में डिवाइड करता है, अपने जैसे कॉपीज बनाता है, लेकिन सेल सेलुलर नहीं होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बच्चा, ऑल और प्रोटोजोअन डिसीजेज एक्सेप्ट, सभी इनमें से जो डिसीजेज हैं वो प्रोटोजोआ से होने वाली हैं, एक को छोड़कर। एक डिसीज ऐसी है जो प्रोटोजोआ से नहीं होती है। तो आपका ओरिएंटल घाव, घाव जैसे बीमारी हो गई, सड़न पैदा हो जाती है, नींद की बीमारी स्लीपिंग सिकनेस, और काला आजार, काला आजार भी बीमारी प्रोटोजोआ से होती है। नींद की बीमारी एक मक्खी होती है, आपने देखा होगा कि कभी कभी आम खाते टाइम या आम खा रहे हैं या कुछ भी ऐसी मीठे फल वगैरह खा रहे हैं तो बड़ी मक्खी होती है, मोटी सी, सामान्य मच्छी से बड़ी मक्खी होती है और बहुत तेज आवाज़ करती है और पीछे पड़ गई तो मतलब पीछे पड़ जाती है जब तक वो आपके हाथ से आम वगैरह साफ ना हो जाए, तो वो मक्खी फैलाती है स्लीपिंग सिकनेस। ओरिएंटल सोर्स या ओरिएंटल घाव, ये भी तीनों के तीनों ये फैलते हैं प्रोटोजोआ के कारण, प्रोटोजोआ के कारण। लेकिन एलिफेंटियासिस जिसको बोलते हैं हाथी पांव, हाथी पांव जिसमें पांव जो है एकदम ऐसा लगता है हाथी का पैर हो, फूल के एकदम गुब्बारा हो जाता है, ये होता है बैक्टीरिया के कारण। किसके कारण? बैक्टीरिया। तो यहां पे आंसर हो जाएगा ए आंसर हो जाएगा, ठीक है, एलिफेंटियासिस। चलिए आगे बढ़ते हैं। The lock jaw is a pathological condition of, lock jaw, lock jaw एक पैथोलॉजिकल कंडीशन है, वो किसकी है? ये होती है टिटनेस के केस में, टिटनेस। और टिटनेस क्या करता है? नर्वस सिस्टम पर अटैक करता है, नर्वस सिस्टम पर अटैक करता है, नर्वस सिस्टम पर, ठीक है। और नर्वस सिस्टम पर अटैक करने के बाद जो जो हमारा जॉ है ये लॉक हो जाता है। क्या हो जाता है? लॉक हो जाता है। मुंह खुलना चाहिए आपका, सपोज दैट इतना खुलना चाहिए मुंह, और खुलता कितना है? इतना ही है, ठीक है। ये देखा होगा कई लोगों का मुंह खोलते हैं तो गो, गोलगप्पा ही नहीं खा पाते हैं, गोलगप्पा खा ही नहीं पाते हैं। तो कायदे में किसी भी इंसान का अगर जबड़ा किसी को चेक करना हो, अगर कोई तंबाकू, गुटखा, बिमल पान, मसाला ये भी चीजें खा रहा है, तो इससे भी जो जोड़ है, ये जो ज्वाइंट है, जो इसको बोलते हैं लॉक जॉ, यहाँ इससे भी होता है मसाला वगैरह खाने से। तो जब भी कभी आप देखेंगे तो आप तीन उंगली ऐसे होते हैं ना, थ्री फिंगर्स होती हैं, ये आप इन करेंगे, अगर ये जा रही है तीन तीन उंगली सीधी सीधी अंदर, तो दैट मीन्स आपका जो जो जबड़ा है वो ठीक है, तंदुरुस्त है, स्वस्थ है, ठीक है। रेगुलर क्लास की टाइमिंग बेटा चार बजे होती है। मैं आपकी टाइमिंग बता देता हूं क्लास की। आ, क्लास की टाइमिंग जो lab पर होती है, वो चार बजे होती है और एक डेढ़ घंटा दो घंटा क्लास चलती है। अभी साइंस चल रहा है। मंडे से इस पर, मंडे से एक सीरीज शुरू हो रही है थाउजेंड क्वेश्चन ज्योग्राफी के। ज्योग्राफी की थाउजेंड क्वेश्चन सीरीज मंडे से शुरू हो रही है लूसेंट की सभी एग्जाम्स के लिए, all government exams, all government exams के लिए। बहुत काफी देर से वेट भी था आप लोगों का। और टू थर्टी पर अभी हिस्ट्री चल रही है स्टडी lab पर, ये भी क्लास कंटिन्यू ही रहेगी इसी टाइम पर। तो टू थर्टी पर मैं चलाऊंगा मंडे से, इस पे भी ज्योग्राफी चलाऊंगा और जिसमें थ्योरी भी रहेगी, थ्योरी भी होगी। तो दोनों क्लास आप लोग कर सकते हैं अगर ज्योग्राफी तैयारी करनी है आपको अच्छे से तो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला question, filaria is transmitted by, filaria का संचारण किसके द्वारा होता है? फाइलेरिया भी एक तरीके से बीमारी होती है जो फैलती है, एक मच्छर है, उस मच्छर का नाम है क्यूलेक्स मॉस्किटो, उसको बोलते हैं बच्चा क्यूलेक्स मॉस्किटो, क्यूलेक्स मच्छर बोलते हैं इसको, इसकी वजह से बीमारी फैलती है फाइलेरिया, ठीक है। और एक होता है स्वैम्प मॉस्किटो, तो जाइका जैसी बीमारी, जाइका वायरस भी फैल जाता है इससे, स्वैम्प मॉस्किटो, और ये पाया जाता है अफ्रीका के अंदर, अफ्रीका वगैरह में ये मच्छर पाया जाता है जाइका। और एडीज मॉस्किटो होता है, और एनाफिलिस, एनाफिलिस तो सबने सुना होगा, मादा एनाफिलिस, तो एनाफिलिस से फैलता है डेंगू, डेंगू एनाफिलिस से फैलता है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे ये चीजें। यूट्यूब पर टाइमिंग क्या है बेटा? यूट्यूब पर चार बजे आता हूँ मैं, इसी टाइम चार बजे आता हूँ, और ढाई बजे भी यूट्यूब पे मिलूंगा आपको, दोनों जगह आपको। नैन्सी आप पहले भी क्लास में आ चुकी हैं एक दो बार, मुझे नाम याद है आपका। चलिए आगे देखते हैं। Bee keeping is known as, मधुमक्खी पालन को क्या कहा जाता है? ये क्वेश्चन आम है और मैंने आपसे बोला था कल क्लास में कि आप लोग जाके ये क्वेश्चंस कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। बायोलॉजी की स्टार्टिंग में ही स्टडी को क्या कहा जाता है, कौन सी कल्चर को क्या क्या कहा जाता है, कौन से रेवोल्यूशंस हुए हैं, ये पूरी पूरी लिस्ट बनी हुई है लूसेंट की किताब पर, थ्योरी वाली जो किताब है। तो वहां पे पढ़ने के लिए मैंने बोला था, कितने लोगों ने पढ़ा नहीं पढ़ा मुझे नहीं पता, बट जिसने नहीं पढ़ा वो पढ़ लीजिएगा एक बार। बी कीपिंग, बी कीपिंग बोलते हैं एपीकल्चर, मधुमक्खी पालन को। और सेरीकल्चर आता है रेशम उत्पादन, रेशम उत्पादन इज द सेरीकल्चर. एक्वाकल्चर आता है फिश वगैरह के पालने को बोलते हैं एक्वाकल्चर, क्योंकि यहाँ पर वाटर है। और एग्री हो गया आपका कृषि, यानी कि फार्मिंग कृषि हो गई। इसको पहचानते कैसे हैं आप याद रखिएगा, ये दो पार्ट में टूटा हुआ होता है, दो पार्ट में टूटा हुआ होता है। एक तो कल्चर होगा और आगे एक नाम होगा, जैसे सेरी, सेरी बना है सीरम से, किससे बना है? सीरम से बना है। देखो ऐसे देखो, इसको अगर नहीं पता है, नहीं याद है आप लोगों को, तो ऐसे करिएगा, ये वर्ड अलग हटा दीजिएगा, कल्चर ये अलग हटा दीजिएगा, इसको मैंने गायब कर दिया कल्चर। अब बचा यहाँ पे सेरी, ये बना है सीरम से, सेरम से, ठीक है। तो मतलब जो लावा होती है, लार होती है, लार, लार्वा, लार्वा होती है किसका, रेशम के कीड़े का, तो उसकी रास, उसकी से बनता है ये सेरीकल्चर, उसको कहेंगे। एपीकल्चर, ठीक है, ये एपी, एपी, एपी आ गया यहाँ से, ये मधुमक्खी से आ जाएगा। एक्वा देखो यहाँ से, एक्वा मतलब क्या हो गया, एक्वामैन सुना है आप लोगों ने, एवेंजर में देखा होगा एक्वामैन, नहीं डीसी सीरीज में देखा होगा एक्वामैन। तो एक्वामैन यहाँ से बनेगा वाटर से, वाटर में क्या पाया जाएगा, मछली तो पाई जाएंगी, तो ये फिश हो गया। और यहाँ पे देखा होगा आपने एग्रीकल्चर, तो एग्री होता है किसान से रिलेटेड, खेती से रिलेटेड, कल्चर ये अलग हटा देंगे, एग्री से बन जाएगा आपका खेती किसानी, तो किसान हो गया यहाँ से। इस तरीके से आप लोग इसको कर सकते हैं, ठीक है। निधि स्पीड बेटा बढ़ा रहा हूँ, हो जाएंगे आपके क्वेश्चन, परेशान ना होइए आप एकदम से। Nidhi Singh Rajput ji, which one of the following is related to the silviculture. Silviculture क्या है, तो फॉरेस्ट क्रॉप्स, वनों की फसलें, इसको उगाने की टेक्निक को कहते हैं सिल्वीकल्चर, ठीक है। तो डी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। ड्यू टू और बर्डिंग, साक्षी क्या हुआ बेटा, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखो बच्चा, ruby and the sapphire are oxides of, मणिक और नीलम दो तरीके की चीजें होती हैं, उसको रूबी एंड द सैफायर बोलते हैं। किसके ऑक्साइड है, किसके ऑक्साइड है? दस दिन से चल रही है। साक्षी आप कुछ बोल रही थी बच्चा, अगर मुझसे बोल रही तो बता दीजिए। Due to your wording, wording क्या है बता दीजिए साक्षी। चलिए, कॉपर, टिन, आयरन, एल्युमिनियम, तो एल्युमिनियम के ये ऑक्साइड्स होते हैं, एल्युमिनियम के, जिसको बोलते हैं हम लोग रूबी एंड द सफायर, नीले कलर के पत्थर होते हैं, ठीक है। चलिए, मंडे क्लास टाइमिंग मंडे से चार, मतलब चार बजे डेली चलती है। अभी दो दिन में टेस्ट लूंगा आप लोगों के, टेस्ट होंगे, एसएससी टेस्ट वगैरह होंगे। बाकी आपका चार बजे से मंडे से ज्योग्राफी स्टार्ट होगी, थाउजेंड क्वेश्चन सीरीज और लूसेंट या और अदर बुक से जो भी आपके सारे गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए जो ज्योग्राफी के क्वेश्चन बन सकते हैं, डेली हंड्रेड क्वेश्चन, दस दिन में थाउजेंड क्वेश्चन खत्म। और सेकंड जो वोटिंग मिली है वो मिली है पॉलिटी को, तो उसके बाद पॉलिटी शुरू होगी, फिर हिस्ट्री शुरू होगी, ठीक है। मैं भी अनाउंस कर दूंगा क्या क्या किसके रिजल्ट हैं, क्या क्या वोटिंग में रिजल्ट आए हुए हैं, आ, कौन सा सब्जेक्ट पहले होगा कौन सा बाद में होगा। Human cloning is permitted in the Britain for the purpose of, human cloning permitted नहीं की गई है। ह्यूमन क्लोनिंग के अलावा जो जानवरों वगैरह क्लोनिंग है या, या जैसे मान लीजिए कि और क्लोनिंग अलाउड है, लेकिन ह्यूमन की क्लोनिंग सिर्फ सिर्फ मेडिकल पर्पस के लिए, रिसर्च पर्पस के लिए, चिकित्सक पर्पस के लिए अलाउड है, जिसमें कोई क्लोन आप नहीं बना सकते हैं, लेकिन ओनली ब्रिटेन में अलाउड है, ठीक है। चलिए, कल आपका पूरा कंप्लीट टेस्ट है सारे सब्जेक्ट का, अभी बता दूंगा मैं, सारे सब्जेक्ट का टेस्ट है, पूरा कंप्लीट टेस्ट मिला के कंप्लीट जीएस टेस्ट, जिसमें सिर्फ साइंस नहीं होगी, science, history, geography, economy, polity पूरा ही मिक्स होगा। और देख लीजिएगा किसकी तैयारी कैसी चल रही है। H by B refers to, H by B refers to high yield variety. High yield variety ये यूज होता है सीड्स के लिए। हाई यील्ड वैरायटी इसकी फुल फॉर्म होती है और ये सीड्स के लिए यूज होता है। और high yield variety seeds use किए जाते हैं आजकल, ठीक है, हाई यील्ड वैरायटी। और ये टर्म निकल के आया था पहली बार जब ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ था, तब ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम पर ही ये टर्म निकल के आया, high yield variety seeds. Actually यही सीड्स यूज करने के बाद ही तो ग्रीन रिवोल्यूशन आया और इन सीड्स को पानी वगैरह बहुत चाहिए होता था, तो इनको हाई यील्ड वैरायटी बोला गया, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं बच्चा। DNA test was developed by, DNA का परीक्षण किसको द्वारा विकसित किया गया? तो यहाँ पे साइंटिस्ट का नाम बताना था। मैंने बोला था कि इन्वेंशन एंड द डिस्कवरी आप पढ़ लीजिएगा। तो ये जो शुरू करेंगे, ये शुरू करना के श्रेय किसको जाता है, जल्दी से बताओ बच्चा। डॉक्टर एलेक्स जेफरीज, जेफरीज को जाता है। स्वामी नहीं, स्वामीनाथन तो वो थे ग्रीन रिवोल्यूशन वाले। स्वामीनाथन तो ग्रीन रिवोल्यूशन का श्रेय दिया जाता है, इंडिया में जो ग्रीन रिवोल्यूशन लाने का श्रेय दिया जाता है वो स्वामीनाथन है। यहाँ पे मैं पूछ रहा हूँ डीएनए का परीक्षण, DNA test was developed by doctor doctor Alice Jeffreys, DNA test, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, जेफरीज को दिया जाता है। अगला प्रश्न बच्चा, जेजर John Mendel is famous for the propounding. इन्होंने मेंडल, मेंडल के लॉ दिए, मेंडल्स का लॉ, मेंडल्स का लॉ भी दिया इन्होंने, जिसको बोला गया लॉज ऑफ हेरिडिटरी, अनुवांशिकता के नियम। इन्होंने बोला कि अगर कोई इंसान है, उसका जो बच्चा पैदा होगा वो लगभग उसके कुछ गुण होंगे, कुछ ऐसे गुण होंगे जो दिखेंगे, कुछ ऐसे गुण होंगे जो नहीं दिखेंगे, दोनों ही गुण उस बच्चे में पाए जाएंगे, उसमें ट्रांसफर होंगे, जिसमें से कुछ गुण होंगे जो बच्चे में आएंगे, कुछ गुण छुप जाएंगे, हो सकता है कि आगे आने वाली जनरेशन में वो गुण हमको दिखाई दे जाएं। तो ये गुणों को या हेरिडिटरी या अनुवांशिकता का जो नियम दिया वो दिया मेंडल्स लॉ में। और यहाँ से क्वेश्चन और बनता है, इन्होंने मटर पे एक्सपेरिमेंट किया था, तो मटर का जो एक्सपेरिमेंट किया वहां पर कितने पेयर इन्होंने इस्तेमाल किए, कितने पेयर थे, तो वो सात पेयर यहाँ से याद रखिएगा। मटर जो पी वाला एक्सपेरिमेंट था वहां से याद रखिएगा, सेवन पेयर से याद रखिएगा। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है यहाँ से, ठीक है। चलो आगे बढ़े। साक्षी क्या क्वेश्चन है आपका? साक्षी आपने क्वेश्चन नहीं पूछा बच्चा। साक्षी सिंह आपका जो भी क्वेश्चन हो आप पूछ लीजिए। Percentage of carbon in steel range from, steel में जो कार्बन का प्रतिशत होता है वो कितना होता है? 0.1 से 1.5, 1.5 से 3 या 3 से 4 या 4 से 6, इनमें से कितना परसेंट होता है? तो देखो यार, स्टील बनाई इसीलिए गई थी कि उसमें जंग वंग ना लगे, और स्टील में कार्बन का परसेंटेज बहुत ही कम होगा। अच्छा आज थोड़ा शायरी, ठीक है, मैं शायरी सुना दूंगा क्लास के बाद में। भवानी शंकर, 0.1 से 1.5 बहुत ही लिटिल परसेंटेज होती है स्टील में कार्बन की, इसीलिए चमकदार होता है वो। 0.1 से 0.5 जंग वगैरह भी नहीं लगती है, ठीक है। बहुत बढ़िया, सबका आंसर सही है तो 90% लोगों का। मार्किंग कर रहे हो नहीं कर रहे हो आप लोग? दो नंबर सही के लिए, 0.5 गलत के लिए। 200 नंबर में पूछूंगा कितने नंबर आए आप लोगों के, सिर्फ नंबर आप करना। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बच्चा ये रहा आपके सामने, पेनिसिलिन वॉज डिस्कवर्ड बाय, फिर से सवाल आ गया, पेनिसिलिन किसने डिस्कवर की? तो पेनिसिलिन डिस्कवर्ड की अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, ठीक है। इसको हटा देते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। So the question is, when one or single gene control more than one character then it is known as. जब एक या एक जीन एक से अधिक लक्षणों को नियंत्रित करता है तो वो कहा जाता है सेप्रोफिक, स्वपोषी, ऑटोट्रॉफ्स, सिम्बायोसिस या प्लियोट्रॉफिक। इनमें से क्या? lab पर क्लास के लिए पे कितना है? नैन्सी कुछ पे नहीं है, मेरी क्लास तो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट चल रही है, आप आराम से करो और रोज करो जितने भी मैं सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ। चलिए यहाँ पे आंसर हो जाएगा सिम्बायोसिस नहीं होगा बेटा, सिम्बायोसिस नहीं होगा। कल वाली क्लास आप लोगों ने की नहीं लग रहा है, कल मैंने जेनेटिक्स पूरा पढ़ाया है, चारों एक्सप्लेन किए हैं। सेप्रोफिक क्या होता है, ऑटोट्रॉप्स क्या होते हैं, सिम्बायोसिस क्या होती है, इसको बोलते हैं प्ली, प्लीटो, प्लियोट्रॉपिक, प्लियोट्रॉपिक बोलते हैं बच्चा। कल वाली क्लास देख लीजिएगा, उसमें जेनेटिक्स मैंने कराया हुआ है। प्लियोट्रॉपिक बोलते हैं जैसे कोई भी एक जीन से जो होता है एक लक्षण को नियंत्रित करता है कई सारे, जैसे टेस्टिस एग्जाम्पल ले लीजिए आप, टेस्टोरोन ले लीजिए, टेस्टोरोन, टेस्टोरोन, तो टेस्टोरोन या टेस्ट प्रोटेस्टेरोन जो आपका पाया जाता है फीमेल्स में, ये दोनों हार्मोन क्या करते हैं, जो मेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है, प्यूबिक हेयर की ग्रोथ करना और आवाज भारी होना और रिप्रोडक्टिव सिस्टम का डेवलपमेंट होना, ये सारी चीजों को कंट्रोल करता है ना एक ही, तो ये आ जाएगा प्लियोट्रॉपिक में आ जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Which is the example of hormone that in form of protein? Trypsin, oxytocin, keratin या केसिन, इनमें से कौन सा एक हार्मोन है जो प्रोटीन की फॉर्म में पाया जाता है? आ, सर आप टोटल कितने सब्जेक्ट पढ़ा रहे हो? मैं सारे पढ़ा रहा हूँ, सारे पढ़ा रहा हूँ। अभी मैंने हिस्ट्री पढ़ा चुका हूँ, पॉलिटी भी आप लोगों की lab पे पढ़ा चुका हूँ, ज्योग्राफी पढ़ा चुका हूँ, अभी साइंस चल रही है आप लोगों की, इकोनॉमिक्स भी अभी पढ़ा रहा था बैंक में, बट अभी वो बंद हो गई, लेकिन अभी सारी पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। जीएस पढ़ा रहा हूँ, जीएस। इसका आंसर बताइए। ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन नहीं होगा बेटा, ट्रिप्सिन नहीं होगा, इसका आंसर हो जाएगा बेटा ऑक्सीटी, केराटिन भी नहीं हो, केराटिन तो ऑलरेडी प्रोटीन होती है। चलिए साक्षी आर्या का ए आंसर आ रहा है, ट्रिप्सिन आ रहा है, केराटिन आ रहा है, चलिए देखते हैं।
अमित यादव का आंसर है बी। अमित यादव आपका आंसर सही है, ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन एक हार्मोन है जो प्रोटीन के रूप में पाया जाता है, ऑक्सीटोसिन, ठीक है। तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत देर बाद आपने आंसर दिया बट सही दिया, B is the correct answer. बाकी केराटिन तो उसके लिए आ जाएगा, नेल वगैरह के लिए यूज होता है। नेल जो बढ़ते हैं ना, हमारे नाखून बढ़ते हैं, हेयर बढ़ते हैं, बाल बढ़ते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें केराटिन से होती है। और ये जो केसिन होता है ये दूध में पाया जाता है, मिल्क में पाया जाता है। तो मिल्क में जो प्रोटीन पाई जाती है उसको बोलते हैं केसिन बोलते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आप याद कर लीजिएगा यहाँ से। ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन याद करिएगा, एक ऑक्सीटोसिन के साथ साथ में एस्ट्रोजन हार्मोन होता है, उसको भी याद कर लीजिएगा, जिसको खुशी का हार्मोन बोलते हैं, लव हार्मोन भी बोलते हैं। तो ऑक्सीटोसिन से रिलेटेड आप याद कर लीजिएगा एस्ट्रोजन। एस्ट्रोजन को आपको जो एस्ट्रोजन हार्मोन होता है उसको बोलते हैं हैप्पी हैप्पीनेस हार्मोन। तो हैप्पीनेस हार्मोन रिलीज होता है जो लोगों को खुशी मिलती है जिससे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, लव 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 हार्मोन बोलते हैं इसको, लव हार्मोन। जैसे होता ना कि जब देखो ये कब कब रिलीज होता है, हम किसी से गले मिलते हैं, गले मिलते टाइम रिलीज होता है, गले मिलते हैं किसी से, किसी से हाथ मिलाते हैं, कोई अपना मिल जाए उससे मिलते हैं तो ये होता है, ये हार्मोन रिलीज होता है। और इस हार्मोन की रिलीज के बाद ही इंसान को खुशी मिलती है, ठीक है। कुछ लोग इसको हैप्पीनेस हार्मोन बोलते हैं, आफ्टर सेक्स भी रिलीज होता है ये हार्मोन, तो ये हार्मोन रिलीज होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन देखेंगे बच्चा। Clove the commonly used spice is obtained from the, लौंग जो आमतौर पर इस्तेमाल किया जाने वाला मसाला है वो प्राप्त किया जाता है रूट से, स्टेम से, फ्लावर बड से या फ्रूट से, इनमें से किससे? पता नहीं कौन है, कोई दिक्कत नहीं है, जल्दी से बताइए बच्चा। हम्म मेमोरी ग्लैंड से रिलेटेड है। अरे दूसरा बता रहा था एस्ट्रोजन हार्मोन बता रहा था आप लोगों को, जो हैप्पीनेस हार्मोन बोला जाता है। जल्दी से बताइए बच्चा। फ्लावर नहीं हो, जो आपका क्लोव होती है, क्लोव या जिसको बोलते हैं लौंग, ये क्या होता है? रूट होती है, स्टेम होती है, फ्लावर बड होती है, फ्रूट होती है। ये होती है फ्लावर बड। आपने देखा होगा कली जैसी होती है, आपने देखा होगा कि फूल जैसी होती है, बीच में कुछ रखा होता है। तो this is the actually flower bud. Flower bud is known as the clove, ठीक है, क्लोव होती है। रूट की बात करें तो स्टेम की बात करें, रूट स्टेम, ये सब अलग अलग क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। जैसे ये क्वेश्चन आपका ये आएगा इस तरीके से, जैसे आप देखेंगे, Hashish is obtained from a plant, from which part of the plant is obtained? जल्दी से बताइएगा। हसीस एक पौधे से प्राप्त होता है, ये पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? लीफ से, स्टेम से, exudate from the leaves and the female inflorescence, या exudate from stem and the male inflorescence, इनमें से कहां से? जल्दी से बताओ बच्चा इसका आंसर, देखते कौन देता है।
चलिए, हाँ बीएड के लिए भी इंपॉर्टेंट, जहां जहां भी सीएस, जहां जहां भी बेटा साइंस आ रही है, चाहे वो बीएड एग्जाम हो, चाहे वो रेलवे एग्जाम हो, जो भी एग्जाम्स आप में जहाँ जीएस और साइंस आ रही है, तो सारी आपको कवर करूंगा। ऐसा नहीं कि किसी एक पर्टिकुलर एग्जाम स्पेसिफिक होती है, ठीक है। जल्दी से बताइए बेटा क्या करेक्ट आंसर होगा इसका। हसीस आप लोग पूछ रहे हैं ना, हशीस क्या होता है? हसीस पूछ रहे हैं। अच्छा, किसके कितने कितने लोगों को समझ में नहीं आया कि हसीस क्या होता है? हसीस, हसीस को बोलते हैं, हसीस की अगर हिंदी में पूछूं, हसीस एक तरीके से इसको बोलते हैं गांजा। हसीस की जो एक्चुअल हिंदी है वो गांजा ही है, एक्स हसीस की हिंदी, ठीक है। हसीस क्या होता है, चलिए अब पता चल गया होगा आप लोगों को हसीस कहाँ से प्राप्त होता है। हसीस देखो मैं बता रहा हूँ हसीस क्या होता है, रिया चक्रवर्ती नहीं है हसीस। देखो दो चीजें होती हैं, देखो बच्चा यहां से समझिएगा आप लोग। हसीस एक्चुअली में देखो अब SSC CGL 2003 ने पूछा हुआ है। आप देखो ऐसा नहीं है कि इन सब की जानकारी रखना आप लोगों के लिए गलत बात है। आप लोग नारकोटिक डिपार्टमेंट भी ज्वाइन करेंगे, आप में से कुछ लोग अगर एसएससी जाएंगे तो नारकोटिक में जाके आपको अल्कोहल, ड्रग, चरस, गांजा इन सबसे डील करना ही पड़ेगा, तो उनकी बात करने से क्या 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 उनका गलत है। हसीस होता है जैसे एक होता है जैसे पत्तियां हैं आपका, ठीक है, सपोज ऐसी कुछ पत्तियां होती हैं, ऐसे करके होता है ये, ऐसे करके होता है, ठीक है, ऐसे करके। अब ये पत्तियां जैसे हो गई, इस पत्तियों को तोड़ लिया डायरेक्ट, उसका यूज करते हैं तो वो बन जाता है गांजा। उसके बाद ये हरी पत्तियां होती हैं, हरी पत्तियों को ऐसे मसला जाता है और हरी पत्तियों को मसलने के बाद इनसे एक, एक क्रीम जैसे निकलती है और एक पेस्ट निकलता है। उस पेस्ट को, उस पेस्ट को बोला जाता है, उस पेस्ट को बोला जाता है हसीस। हसीस बोला जाता है उस पेस्ट को, जो पेस्ट बनता है हाथों में रगड़ने के बाद, वो होता है, वो होता है हसीस। इसका आंसर हो जाएगा लीफ से भी होता है और फीमेल इन्फ्लोरेसेंस यानी कि जो मादा पुष्पक्रम होता है, फीमेल जो पुष्पक्रम होता है, इससे भी निकाला जाता है। तो भांग और गांजा दोनों ही पौधों से निकाला जाता है, इसको बोलते हैं हसीस। जैसे जो एक नाम आता है मनाली क्रीम, मनाली क्रीम जो नाम आता है मनाली से, वो भी मनाली क्रीम एक हसीस ही होती है। तो एक वैली है मनाली में आसपास, वहीं पर वो उगाई जाती है, तो this is the Manali cream. चरस अलग चीज हो गई, चरस अलग चीज हो गई। चलो ये होती है हसीस। आगे बढ़ते हैं। मैरुआना, मैरुआना प्लांट होता है, मैरुआना से निकाली जाती है। मैरुआना स्पेलिंग उसकी ये हो जाएगी M A R I J U A N A, marijuana. Marijuana होता है, जे जो होता है उसमें साइलेंट होता है, इसलिए उसको बोलते हैं मैरुआना, ठीक है। चलो आगे देखते हैं अगला question, from which part of a plant is turmeric obtained? हल्दी जो होती है पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? देखते हैं इसका आंसर कौन देता है। चरस क्या होता है? देखो यार अब ये सवाल पूछोगे चरस गांजे के, चलो बता देता हूं, जल्दी से बताइए। चलिए, जो भी ड्रग्स होते हैं, ड्रग्स का जो लिक्विड होता है उस लिक्विड को जब वेपोराइज किया जाता है, वेपोराइज करने के बाद उसका जो वेपर है वो उड़ जाता है, बाद में जो पाउडर फॉर्म बचती है वो एक तरीके से चरस कहलाती है, चरस, ठीक है। और जो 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 डायरेक्टली जो पत्तियां वगैरह होती हैं वो गांजा कहलाता है, उसका जो पेस्ट है वो कहलाता है, ये हसीस कहलाता है, या क्रीम वगैरह ये सब बोलते हैं इसको। तो ये अलग अलग चीज़ें हैं, आप लोग नेट करेंगे आपको सब मिल जाएगा नेट पे चीज़। Root, root from which part of the plant is turmeric obtained? Turmeric क्या होती है? रूट होती है, स्टेम होती है, फ्रूट होती है, फ्लावर होता है। आंसर दे रहे हैं आप लोग, आप लोग रूट दे रहे हैं, आप लोग रूट आंसर दे रहे हैं। चलिए देखते हैं क्या इसका आंसर होगा। चलिए रूट आंसर दे रहे हैं बेटा, रूट नहीं होगा, स्टेम होगी, रूट नहीं होती है। जितना भी आप देख रहे हैं ना, ये रूट नहीं होगी, ये स्टेम होगी, स्टेम स्टेम स्टेम, ना कि रूट, ये स्टेम होगी बेटा। B is the correct answer. तो स्टेम होती है, स्टेम, ठीक। तो अगर जो प्लांट है टर्मरिक जो ऑब्टेन की जाती है, टर्मरिक या हल्दी, वो स्टेम होती है। और इसके अलावा स्टेम के बाद आप एक चीज नोटिस करेंगे, देखो इसको पहचानते कैसे हैं, सिंपल सी भाषा में बता दूं पहचानते कैसे हैं इसको। जैसी टर्मरिक होती है, हल्दी होती है, इसी तरीका से अदरक होती है। अदरक और हल्दी, गांव के लोग जिन्होंने खेती की होगी और कभी खेत में गए होंगे, हल्दी अदरक निकाली होगी, मैं तो देखा हूँ दोनों चीजें, तो दोनों ही लगभग लगभग सेम होती हैं, थोड़ा सा कलर डिफरेंट होता है लेकिन इनकी बनावट जो होती है वो सेम होती है। अदरक या हल्दी की बात करें तो ऐसे करके देखा होगा आपने, एक गट्ठर जैसा होता है, ऐसे निकला होता है यहाँ पर, तो आपने देखा होगा कि यहाँ पर एक ज्वाइंट पॉइंट होगा, फिर यहाँ से सॉलिड एक अदरक होगी, फिर एक ज्वाइंट पॉइंट होगा, फिर एक अदरक होगी, फिर ज्वाइंट पॉइंट होगा, फिर एक अदरक होगी, फिर ज्वाइंट पॉइंट होगा, फिर एक अदरक होगी। और ये जो बनता है अदरक और टर्मरिक का जो स्ट्रक्चर बनता है, ये बनता है नोड, नोड और एंटी नोड, नोड और एंटी नोड होते हैं इसमें। तो एंटी नोड और नोड जो भी होते हैं वो स्टेम में होते हैं, ना कि लीफ या रूट में होते हैं। नोड और एंटी नोड होते हैं स्टेम में, इसीलिए ये हो जाएगा स्टेम हो जाती है। और कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे आपका गाजर हो गई, अदरक हो गई, ठीक है, ये अलग चीज हो गई। अब आलू हो गया, आलू क्या है, रूट है कि स्टेम है, बताइए फटाफट। आलू इज अ रूट और स्टेम। आलू, आलू देखो, आलू जो आ गया आपका, अभी ये तो स्टेम आ गया, ठीक। अब आलू क्या है, आलू और शकरकंद दो चीजें होती हैं, आलू और शकरकंद, ये रूट है कि स्टेम है? आलू या शकरकंद, these are the root और द स्टेम. आलू और शकरकंद रूट नहीं है बेटा, आलू और शकरकंद भी दोनों स्टेम है, रूट नहीं है। कंदमूल फल बोलते हैं इसको, कंदमूल बोलते हैं। तो कंद क्या होता है? कंदा, कांदा, कंद से बना है कांदा। अभी आपको हिंदी भी पढ़ानी पड़ेगी मुझे आप लोगों को। यहां से आप देखिएगा क्या होता है। जितने भी आलू होगा, आलू या आलू या शकरकंद, आलू और शकरकंद, रामायण में आपने पढ़ा होगा कि आलू और शकरकंद जितनी भी जमीन से जो चीजें मिलती थी उसको बोलता जाता था कंदमूल फल। कंदमूल फल खाए थे राम, भगवान राम ने खाए थे, भगवान राम ने कंदमूल। और इसी कंद, कंद से ही निकला हुआ है कांदा। और ये कांदा क्या होता है? कांदा कोई बोलते हैं आप लोग प्याज। तो ये प्याज, कांदा और ये जितनी भी चीजें हैं शकरकंद, ये सारी की सारी चीजें स्टेम कहलाएंगी, ठीक है। स्टेम, कांदा प्याज होता है, तो कांदा भी स्टेम है। और कांदा से कंदमूल, तो ये कंदमूल, आलू और शकरकंद जो भी है स्वीट पोटैटो बोलते हैं, ये भी क्या है? स्टेम है। तो अब आप नहीं भूलेंगे, कांदा या कंदमूल ये दोनों ही स्टेम है। और अदरक और ये जो क्या बोलते हैं हल्दी, टर्मरिक, ये भी, ये भी, ये भी स्टेम है, ठीक है। और लेकिन गाजर और ये आपका गाजर और मूली, गाजर मूली ये वो रूट है, गाजर और मूली रूट है, ठीक है। गाजर मूली क्या है? रूट है। चुकंदर भी रूट है, इसलिए उसको इंग्लिश में बोलते हैं बीट रूट, वो रूट बोलते हैं उसको, वो जड़ है। तो ये आप याद रख लीजिएगा। स्टेम हो गया, यहाँ से स्टेम हो गया आलू, शकरकंद और टर्मरिक या जिंजर, ये हो गई आपकी स्टेम हो गई, ठीक है, तना हो गया। और ये चुकरकंद, गाजर और, और मूली ये हो गए जड़ हो गई, ठीक है, इसलिए उसको चुकंदर को बोलते हैं बीट रूट, बीट रूट इसलिए रूट बोला गया उसको, ठीक है। और ये करते क्यों हैं ऐसा कुछ? ये जैसे ऊंट होता है ना, ऊंट का कुबड़ होता है, हम्प होता है, उसमें फैट वगैरह स्टोर होती है, तो इनके फूड बैग्स होते हैं, ये फूड को स्टोर करते हैं। इस तरीके के प्लांट जो वेजिटेबल प्लांट्स होते हैं, फ्रूट प्लांट्स होते हैं, ये अपना फूड स्टोर करते हैं उसके अंदर कि हम अपना फूड स्टोर कर लें, तो वो जड़ों में और तनों की फॉर्म में वो फूड स्टोर करने लगते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बच्चा देखेंगे, ginger is a modified with. अब जिंजर का भी सवाल आ गया, अभी देखो मैं बता ही रहा था टर्मरिक का आ गया तो जिंजर का भी पूछ दिया। तो जिंजर यहाँ पे क्या है? रूफ है, लीफ है, टेंड्रिल है या स्टेम है। तो जिंजर भी क्या है यहाँ पर? ये भी स्टेम है, तना है, जिंजर अदरक। चलो बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। अगला question, cormous seeds are seeds with. Cormous बीज किस प्रकार के बीज होते हैं? लॉन्ग हेयर, विंग्स, ब्रिसल्स या hooks. Cormose seeds are seeds with, जो सीड होते हैं सीड के साथ में और क्या होता है? देखते हैं कौन आंसर देता है इसका। कोमोज सीड्स, भवानी शंकर का ए आंसर आया हुआ है।
Long hair, Bhavani Shankar your answer is card. जो आपने देखा होगा कि जो बंजर वाली ज़मीनें होती हैं या नदी के किनारे वाला एरिया होता है, वहाँ पर जो पतेल वगैरह लगी होती है, पतेल के आसपास में छोटे छोटे पौधे होते हैं, उस पौधे को तोड़ेंगे आप तो उनके अंदर वाइट कलर के ऐसे ब्रेसेस जैसे निकलेंगे। यहाँ पे बीज होगा, बीज के आसपास ऐसे करके ये लॉन्ग हेयर्स लगे होते हैं और ये उड़ते हैं हवा में, इसको बोलते हैं कोमोज सीड्स। कोमोज सीड्स, इसमें लॉन्ग हेयर्स होते हैं, लंबे बाल होते हैं, ठीक है। सो ये इज द करेक्ट आंसर. चलिए आगे बढ़ते हैं। A plant which reproduces by means of spores, एक पौधा जो बीजाणुओं द्वारा जनन करता है, मस्टर्ड, धनिया, फर्न या पेटूनिया, इनमें से कौन? A plant which reproduces by the means of spores, एक पौधा जो बीजाणुओं द्वारा जनन करता है। ठीक है गौरंग शर्मा, मैं बतवा दूंगा आपका डाउट, आप अभी पढ़िए पहले। व्हाइट कलर वाले अलंकिता, एग्जैक्टली व्हाइट कलर वाले वही होते हैं। A plant which reproduces by the means of spores, spores से जो रिप्रोड्यूस वाले प्लांट होते हैं ये होते हैं फर्न होते हैं, फर्न, ठीक है। चलिए, हुक क्या होता है? हुक, हुक कहाँ पे है? हुक पीछे चला गया, हुक कहाँ है? हुक, हुक, अरे हुक अलग चीज हो, हुक जैसे ऐसे टांगने वाली कोई चीज होती है वो हुक होते हैं, ठीक है। वो वाला हुक नहीं जो हुक आप समझ रहे हैं ना, वो हुक नहीं है। आगे देखते हैं। Which of the fruit develops from an inflorescence, कौन सा फल पुष्पक्रम से विकसित होता है? हुक होता है बेटा जब कोई भी चीज ऐसे टांग दी जाती है ना, मतलब रोकने के लिए किसी चीज को, कोई चीज फंसाई जाती है तो उसको हुक बोलते हैं। फंसाने वाला हुक है वो, हुक अलग है। Which of the fruit develops from an inflorescence, कौन सा फल पुष्पक्रम से विकसित होता है? जल्दी से बताओ बच्चा। पुष्पक्रम से। एप्पल नहीं होगा बेटा, एप्पल नहीं होगा, पुष्पक्रम से विकसित हो जाएगा? ये हो जाएगा बेटा पाइनएप्पल, जो अनानास होता है ये पुष्पक्रम से विकसित होता है, अनानास, पाइनएप्पल। यहां पे आंसर करेक्ट होगा पाइनएप्पल। चलिए आगे बढ़े, अगला question, which of the following is not present in the German silver, निम्नलिखित में से कौन सा जर्मन चांदी में नहीं पाया जाता है? कॉपर, निकल, सिल्वर या zinc. German silver is the alloy of copper, nickel and the zinc. German silver is the alloy, ये जर्मन जो सिल्वर है, ये German silver is the alloy of copper, zinc plus nickel. ये तीनों का जो अलॉय होता है, अलॉय बोलते हैं मिश्र धातु को।
मिश्र धातु, ठीक है, इनका होगा। तो ऑब्वियस बात है इसमें सिल्वर नहीं होती है, सिल्वर नहीं होगी, बाकी तीनों होंगे, तो जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं है, ठीक है बात। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चा, अगला question, the major harmful gas emitted by automobile vehicles which causes air pollution is. वायु प्रदूषण का कारण बनने वाले ऑटोमोबाइल वाहन द्वारा उत्सर्जित प्रमुख हानिकारक गैस कौन सी है? Carbon monoxide, methane, carbon dioxide या ओजोन गैस। चलिए जल्दी से बताइए। The major harmful gas emitted by the automobile vehicle, तो ऑटोमोबाइल व्हीकल द्वारा जो गैस उत्सर्जित की जाती है उसका नाम बताना है आप लोगों को, जल्दी से बताओ बच्चा। ये लो कंबशन जो होता है, इसमें क्या होता है, लो कंबशन होता है, जितने भी आपके ऑटो मोबाइल व्हीकल्स होते हैं इनमें होगा लो कंबशन होता है, ठीक है, लो ऑक्सीजन पे कंबशन होता है, जिसको लो कंबशन बोलते हैं। और जब कभी भी कार्बन का दहन, कार्बन का दहन बोलते हैं, कार्बन का कंबशन बोलते हैं, जब कभी भी लेस ऑक्सीजन पे होगा, लेस ऑक्सीजन पर होता है तो उस केस में कार्बन मोनोऑक्साइड बनेगी। कौन बनेगी? कार्बन मोनोऑक्साइड बनेगी, और यही इसका आंसर है। और जब ऑक्सीजन बहुत अच्छे से मिलेगी, ऑक्सीजन की मात्रा में बनेगा तो ये कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी। तो ये CO2 बनता है जब ऑक्सीजन बहुतायत में हो, ऑक्सीजन सफिशिएंट हो, बट ऑक्सीजन अगर सफिशिएंट नहीं है तो मोनोऑक्साइड बनेगी, ठीक है। ये भी आंसर सही हो गया होगा आप लोगों का। अभी तक 86 में कोई ऐसा है जिसके 86 में 86 सही हो? Which one of the following is major green house gas? Green house gas क्या होती है? Green house gas carbon dioxide, chlorofluorocarbon, carbon monoxide या फ्रेऑन, इनमें से कौन? तो मेनली ये बात याद रखिएगा, ग्रीन हाउस गैस वो होती है ऐसी गैसेस, ऐसी गैसेस जो एनवायरमेंट में, एनवायरमेंट में पाई जाती हों और एनवायरमेंट में पाई जाने के बाद ये हीट को, हीट को ट्रैप कर लें, हीट को ट्रैप कर लें, मतलब हीट को अपने अंदर रख लें। और जब वो हीट को ट्रैप कर लेंगी, हीट को अर्थ से बाहर नहीं जाने देंगी, जब अर्थ से बाहर हीट नहीं जाएगी तो एनवायरमेंट गर्म होने लगेगा। ऐसी गैसों को बोलते हैं ग्रीन हाउस गैस, जिसमें से which of the following is a major green house gas? Major green house gas कौन सी है? वो है carbon dioxide, CO2। CO2 is the, is the main green house gas. आगे बढ़ते हैं बेटा, अगला question, pasteurisation is the process in which milk is heated to. Pasteurisation वो प्रक्रिया है जिसमें दूध को गर्म किया जाता है। तो pasteurisation is the process in which जो मिल्क होगा, मिल्क इसको आ, करीब 30 मिनट के आसपास, 30 मिनट के आसपास थर्टी मिनट के आसपास हीट करते हैं लगभग above sixty two degree Celsius, above sixty two degree Celsius, अट्ठाईस से तीस मिनट के आसपास। खौलाते नहीं है बट धीरे धीरे गर्म करते हैं, जैसे उसके बैक्टीरिया जो होते हैं वो किल हो जाते हैं। इसको बोलते हैं पॉस्चराइजेशन। इसमें दूध को गर्म किया जाता है अट्ठाईस तीस मिनट के लिए बासठ डिग्री सेल्सियस से ऊपर। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा करेक्ट, सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, सी करेक्ट होगा, तिरसठ degree Celsius for the thirty minutes. तो thirty is the near about twenty eight, twenty eight to thirty, ठीक है। अगला question, the freezer in a refrigerator is fitted near the top. A refrigerator में जो फ्रीजर होता है वो शीर्ष के पास फिट किया जाता है, ऐसा क्यों? To keep away the from hot compressor which is near to the bottom, because of convenience, it facilitate convection currents, या टू मिनिमाइज पावर कंजप्शन, इनमें से किस वजह से? ठीक है, ये क्या करता है, संवहन धाराओं की सुविधा देता है, उस, उसके लिए इसको टॉप में फिट किया जाता है और कोई रीजन नहीं है इसके पीछे, ठीक है। जल्दी बताइए इसका, the chemical name of common salt, common salt का केमिकल नेम क्या है? डाउट पूछ लेना बेटा, मैं पहले टेस्ट पे ध्यान लगाओ, सौ में से सौ ठीक हो जाए, सौ में से ठीक होने चाहिए, ये टारगेट रखो ना बच्चा। The chemical name of common salt, common salt बोला जाता है सोडियम क्लोराइड को, सोडियम क्लोराइड, और इसका फॉर्मूला होता है NaCl। तो this is the common salt, answer हो जाएगा सोडियम क्लोराइड। घरों में जो यूज होता है, हम लोग नमक खाते हैं, वो सोडियम क्लोराइड होता है। दस क्वेश्चन बचे हैं, अब दस में से दस सही करिएगा। Denaturated spirit is ethanol mix with, विकृत स्पिरिट एथेनॉल के साथ मिश्रित करते हैं पेट्रोल, केरोसिन, वाटर या, या पायरिडीन। चलिए जल्दी से बताइए, Denaturated spirit is ethanol mix with, यहां पे होगा पायरिडीन, पायरिडीन के साथ मिक्स करते हैं इसको, केरोसिन नहीं होगा बेटा, पायरिडीन। सागर कुमार ने आंसर सही दिया है, pyridine. Sagar Kumar your answer is right, absolutely right Sagar. चलो सागर कहाँ थे गायब, अभी बहुत देर बाद दिखे हो सागर। आगे देखते हैं, the most abundant inert gas in the atmosphere is, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली अक्रिय गैस कौन सी है? तो ये भी आपकी कौन सी, आर्गन पाई जाएगी, आर्गन zero point zero zero one eight percent के आसपास आर्गन गैस, अक्रिय गैसों में इतनी परसेंटेज है उसकी। टोटल अक्रिय गैसें zero point nine three eight percent के आसपास है, बट आर्गन जो है वो इतनी पाई जाएगी, ठीक है।
Which metal is extracted from the sea water? समुद्र के पानी से कौन सी धातु निकाली जाती है? पोटेशियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम या बेरिलियम? समुद्र की, समुद्र की सतह से, समुद्र से, फ्रॉम सी वाटर से निकाली जाती है, समुद्र से निकाली जाती है, पानी से। मैग्नीशियम, पोटेशियम, कैल्शियम या बेरिलियम, इनमें से कौन सा? चलिए इसमें बेटा निकाली जाएगी, जो समुद्र से निकाली जाएगी उसमें नमक जो पाए जाएंगे, सॉल्ट पाए जाएंगे। यहाँ पे मैग्नीशियम सॉल्ट बहुत पाए जाएंगे, मैग्नीशियम सॉल्ट, मैग्नीशियम सॉल्ट और सोडियम सॉल्ट भी होते हैं। तो इस मैग्नीशियम सॉल्ट जो होता है, मैग्नीशियम से जो धात निकलती है पानी से, सी वाटर से, वो मैग्नीशियम निकाली जाती है। और ये सॉल्ट क्यों होते हैं, सॉल्ट आते हैं क्यों, मैग्नीशियम सॉल्ट बनता क्यों है? क्योंकि जो प्लेट होती है सीमा, सिलिकॉन मैग्नीशियम, और जो नीचे रॉक पाई जा रही है, रॉक कौन सी है, सीमा है, सिलिकॉन मैग्नीशियम है, जिसकी वजह से, मैग्नीशियम की वजह से मैग्नीशियम सॉल्ट ये बनते हैं। ठीक है, तो यहाँ मैग्नीशियम होगा। किम जोंग स्निकी स्निकी, किम जोंग स्निकी स्निकी या सनकी सनकी जो भी है, मैं आपका नाम नहीं लेता हूं, इसके पीछे रीजन है। वो नाम आपका है ही नहीं, उसको लेने से क्या फायदा है। तो आप अगर अपना नाम ओरिजिनल नाम रखेंगे उसको मैं ले लूंगा, आप जब जब आंसर देंगे मैं तब तब लूंगा। ठीक है, तो जो नाम है अपना रखिए, जो आपकी पहचान है उसको रखिए। माँ बाप ने नाम दिया है, कुछ सोच समझ के आपको अच्छा नाम दिया होगा, और माँ बाप का जो नाम है उस पर प्राउड करिए, उस नाम को रखिए। और किम जोंग नाम रखने से क्या फायदा है। Percentage of lead in the lead pencil is, lead pencil में लेड का परसेंटेज कितना होता है? Zero, thirty one, six six percent, forty percent या एटी परसेंट। लेड परसेंटेज में अनुपम मिश्रा ले लिया भैया, न मेरे नाम लेने से क्या हो जाएगा। मैंने एक, एक चीज बोली थी बहुत पहले आप लोगों से कि आप लोग बोलते हो कि मेरा नाम लीजिए, नाम लीजिए, नाम लीजिए, ठीक है, आ, तेरा नाम लिया तुझे याद किया, वो, वो उससे कोई मतलब होना नहीं है। नाम कब होगा आप लोगों का कि जब न्यूज़पेपर में आपका नाम आए और न्यूज़ में आपका नाम दिखाया जाए, पड़ोसी के बच्चे की जब डांट पड़े तब आपका नाम लिया जाए, किसी को मोटिवेट करना हो तब आपका नाम लिया जाए, और आपके ना रहते हुए भी आपका नाम लिया जाए, तब समझिएगा कि आपने अपने नाम का मतलब बना लिया है। दैट मीन्स सक्सेस बहुत जरूरी है कि लोग आपका नाम गाएं, लोग आपकी तारीफ करें। ठीक है, जिस गली से निकलो कदरदान वहां से आवाज आए, महान महान महान। Percentage of lead in the pencil, lead pencil में लेड की परसेंटेज होती है वो जीरो परसेंट होती है। कितनी होती है? जीरो परसेंट होती है। चालीस चालीस आंसर दे रहे हो, तुक्के ना मारो, चालीस नहीं होती है और ये ना ही अस्सी होती है और ना इकतीस से छियासठ होती है, ये जीरो परसेंट होती है। जीरो परसेंट इसलिए होती है कि जो लेड पेंसिल होती है इसमें ग्रेफाइट, ग्रेफाइट और क्ले होती है, ग्रेफाइट और क्ले, क्ले यानी कि मिट्टी, ग्रेफाइट और क्ले होती है ओनली, लेड नहीं होती, लेड इज जीरो परसेंट। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं।
मेरी मम्मी हमेशा मेरे हस्बैंड के नाम से मुझे डांटती हैं। पुराने ज़माने की मम्मियों को क्या ही कहना यार। चलो आगे बढ़ो। Water is not effective in extinguishing a fire caused by petrol because petrol से लगी आग को बुझाने में पानी कारगर नहीं है क्योंकि अब जैसे ही आपकी पेट्रोल से जो आग लगी होगी, पेट्रोल से आग लगी होगी, पारुल बोल रही हैं और नैन्सी बोल रही हैं कि सर मेरी मम्मी हमेशा मुझे हस्बैंड के नाम से ही मुझे डांटती हैं। जितने भी लड़के या लड़कियां मेरी क्लास देख रहे हैं, मैं लड़कियों से खासकर एक बात बोलना चाहता हूं आप लोगों से, अपने आप को एसेट बना लीजिए ज़िंदगी में। आपको किसी के सामने वुमेन एम्पावरमेंट के लिए हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है। और वो एसेट कब बनाएंगी आप? अपनी नॉलेज को बढ़ाकर, अपनी सक्सेस को बढ़ाकर, अपनी मनी बढ़ाकर, अपनी प्रॉपर्टी बढ़ाकर। वो होता है आपका असली एसेट। चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, दोनों लोग जिम जाके आप बॉडी बना रहे हैं, आप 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 मेकअप कर रहे हैं, आप अपने लिप्स अच्छे कर रहे हैं, आईब्रोज अच्छे कर रहे हैं, बाल अच्छे कर रहे हैं। अगर उससे आपको कुछ इन्वेस्टमेंट हो रहा हो, उससे कुछ आपको आपको रिटर्न मिल रहा हो, जैसे एक्टर एक्ट्रेस होते हैं जो मूवीज में आते हैं, वो उनका उनके लिए वो क्या है, उनके लिए उनकी वो, वो दौलत है, वो उनका एसेट है, उसी से वो कमा रहे हैं, तो वहां तक ठीक है। लेकिन अगर आप आप लोग जो हैं, जितने भी गर्ल्स या जो भी हैं, वो आपको अपना एसेट बनाना है तो आप देख लो क्या करना है। सिंपल सी बात है, अपना नॉलेज बढ़ाइए, प्रॉपर्टी बढ़ाइए, अपने आप को इंडिपेंडेंट करिए। सबसे पहली बात कि ना तो आपको पैसा अपने पापा से मांगना पड़े, ना भाई से मांगना पड़े, ना पति से मांगना पड़े, किसी से कोई जरूरत ही ना हो। अपने आप इंडिपेंडेंट, जहां भी चलिए सीना उठा के चलिए, ठीक है। तब देखिएगा कोई भी आपको आपके हस्बैंड के नाम से नहीं, आपको आपके नाम से जानेगा। और जब तक आप डिपेंडेंट रहेंगे ना किसी पे, चाहे वो आपके माँ बाप हो, आपका भाई हो, और चाहे बॉयफ्रेंड हो या पति हो, जब तक आप किसी पे डिपेंडेंट रहेंगे तब तक कोई भी इंसान किसी पे डिपेंडेंट रहता है। गर्ल्स की बात नहीं कर रहा हूं मैं, बॉयज़ की भी बात कर रहा हूं। तो इसमें इसमें क्या हो जाता है, उसमें उसकी पहचान खो जाती है, समझ रहे हैं आप। तो आप लोग देखिएगा यही होता है, आप लोग यही करिए और आप लोगों से मेरी यही उम्मीद है कि आप सब लोग बहुत ही जल्दी सक्सेसफुल होंगे और अच्छी नौकरी करेंगे और अपना नाम वो रोशन करेंगे। और ज़िंदगी में जहाँ भी चलने का सिर उठा के चलने का, किसी के सामने झुकने का नहीं। इतना पढ़ लो, इतना आत्मविश्वास रख लो कि जहाँ भी खड़े हो जाओ कि अपने जिंदा रहने तक का कमाई कर लेंगे। वो बहुत ज़्यादा ग्रीड रखिएगा मत और बहुत ज़्यादा लालच मत रखिएगा ज़िंदगी में, आपको टेंशन और एंजाइटी और डिप्रेशन और प्रेशर ये सब बीपी वीपी कुछ नहीं होगा, मस्त रहेंगे आप, ठीक है। तो लोड ना लीजिए, पढ़ाई करिए और रिग्रेट मत करिएगा ज़िंदगी में कभी भी। पचास साल की उम्र में ये ना सोचना पड़े कि काश मैंने पढ़ लिया होता, काश मैंने ये ना किया होता। तो आप सब समझदार हो, सब आपको सबको पता है कि आप आप क्या कर रहे हैं, क्या सही कर रहे हैं, क्या गलत कर रहे हैं, हम सबको पता होता है, कोई मूर्ख नहीं है। मैं सच बताऊं आपको, दस बारह साल का बच्चा, सात आठ साल का बच्चा, वो अगर कुछ गलत काम करे तो पता होता है कि हाँ वो गलत कर रहा है, सही कर रहा है, उसको पता नहीं होगा। लेकिन आज की डेट में जितने भी लेक्चर देख रहे हैं, जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं, या मैं भी मेरे साथ मैं खुद को भी इंक्लूड करता हूँ, हम सबको पता है हम क्या कर रहे हैं, हमको पता भी होता है हम गलत कर रहे होते हैं, लेकिन वही बात है, क्या करें, मैं हूँ आदत से मजबूर। तो वो आदत से मजबूरी में या किसी भी चीज़ के चक्कर में आप क्या करते हैं, क्या करते हैं बच्चा कि उसमें फंस जाते हैं।
और फंसने के बाद क्या होता है आप सभी जानते हैं, ये मृग तृष्णा है। फंस गए तो फंस गए, एक साल दो साल जैसे बीतेंगे उसके बाद पता चलेगा हाय राम मैं तो यहाँ फंसा हुआ था, यहाँ यहाँ मैंने टाइम बर्बाद कर दिया। और एक बात याद रखना, अपने आप लिख लीजिए, कहीं पे भी नोट कर लीजिएगा। असल में पता आप क्या होते हैं, असल में आप क्या होते हैं ये अपने आप से पूछिएगा अकेले में, क्योंकि अभी मैं यहाँ जो खड़ा हूं ना वो मैं एक टीचर हूं, अभी जो आप वहां बैठे हुए हो एक स्टूडेंट हो, पापा के सामने आप उनके बच्चे हो, मम्मी के सामने आप बच्चे हो, भाई के सामने आप भाई के सामने बहन हो, बहन के सामने भाई हो, गर्लफ्रेंड के सामने बॉयफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड के सामने गर्लफ्रेंड हो, बीबी के सामने पति हो, पति के सामने बीबी हो। आप सब अपना रोल बखूबी प्ले कर रहे हो और अपनी दुनिया अपनी बना रखी है और उसी दुनिया को जिए जा रहे हो। आप, आप एक्चुअल में पता क्या हो, जब आप अकेले हो ना घर पे, कहीं पे भी आप अकेले हो, ना भी आपको कोई टोकने वाला हो, ना कोई आपका देखने वाला हो, ना कोई आपको कुछ भी रोकने वाला ना हो, उस अकेले में जो आप करते हो ना एक्चुअल में आप वही हो। तो जब कभी भी आप अकेले कमरे में बैठे हो और अगर आप पढ़ नहीं रहे हो और आप फोन चला रहे हो, तो एक्चुअल में आप पढ़ना नहीं चाहते हो, फोन चलाना चाहते हो। अकेले में बैठे हो, अगर आप मूवीज देख रहे हो कि कोई देखे ना मैं मूवीज देख लूं, तो आपकी टेंडेंसी, आपकी जो स्टेबलाइजेशन है, आपकी स्टेबिलिटी जो जा रही है ना, वो कहाँ जा रही है, मूवीज देख के आपको मिलेगी, आपको सुकून मिलेगा। दैट मीन्स आप पढ़ना नहीं चाह रहे, वो मजबूरी में पढ़ रहे हैं, आप मूवी देखने, मूवी देखने का जा रहे हैं, या आप किसी से बात कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं, जब आपको कोई टोक ना रहा हो, तो असल में आप वही करना चाह रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, helium gas is used in gas balloons instead of hydrogen gas because it is. Gas के गुब्बारों में हाइड्रोजन गैस के स्थान पर हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह है lighter than hydrogen, more abundant than hydrogen, non combustible, गैर दहनशील या मोर स्टेबल। जल्दी से बताइए बच्चा। ये होता क्या है, देखो लोग बोलते हैं कि हीलियम हल्की होती है इसलिए डालते हैं। देखो हीलियम से ज्यादा हल्की तो हाइड्रोजन होती है, बट हाइड्रोजन नहीं डालते हैं क्योंकि हाइड्रोजन कंबस्टिबल होती है, दहनशील होती है, हाइड्रोजन में आग लग सकती है, हीलियम अक्रिय गैस होती है, हीलियम नहीं जलेगी। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर किसका आंसर हो जाएगा बच्चा, सी आंसर हो जाएगा, ए नहीं होगा। आप लोग जितने भी लोग ए लगा रहे हैं तो आप लोग ए मत लगाइएगा, लाइटर देन हाइड्रोजन मत लगाइएगा, कंबस्टिबल वाला नॉन कंबस्टिबल लगाइएगा, गैर दहनशील। ठीक है, ए नहीं, ए मत लगाइए, सी इसका आंसर होगा करेक्ट। चलो आगे बढ़ते हैं। 95 का आंसर मैंने बताया नहीं कि आप लोगों को, अच्छा 95 आप लोगों को नहीं बताया मैंने, 95 भी एक्सप्लेन कर देता हूं एक बार। ये बोला था water is not effective in the extinguishing of fire caused by petrol. Petrol से जैसे आग लगी हुई है और पेट्रोल मान लीजिए ये आपने आग लगाई, आग पे यहाँ पे पेट्रोल भरी हुई है, और जैसे ही आप पानी डालेंगे तो पानी तो नीचे आ जाएगा, ये पानी आ जाएगा, पेट्रोल ऊपर आ जाएगी क्योंकि पेट्रोल हल्की होती है। अब पेट्रोल ऊपर आ जाएगी, पानी नीचे, तो पहले क्या जलेगा, पेट्रोल जलेगी।
पेट्रोल जलेगी, ठीक है। तो water and petrol are are immiscible with each other and the petrol which form the upper layer continue to burn. तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा इसका डी आंसर हो जाएगा, पेट्रोल ऊपर आ जाएगी और पानी नीचे आ जाएगा इस वजह से। तो यहाँ पे डी आंसर होगा यहाँ पर। चलो, और इधर आपका 96 में ये होगा सी आंसर, नॉन कंबस्टिबल। 97 बढ़ते हैं बच्चा। In male reproductive system the testis are situated outside the abdominal cavity within a pouch called. जो टेस्टि टेस्टिस होते हैं या वृषण होते हैं ये शरीर के बाहर होते हैं, वृषण उदर गुहा के बाहर, और जहां पे होते हैं उसको, उस पाउच को क्या बोलते हैं जिस पाउच में होते हैं, जल्दी से बताइए। उसको बोलते हैं बेटा स्क्रो, स्क्रो, स्क्रोटम बोलते हैं, इसको अंडकोश बोलते हैं, स्क्रोटम या अंडकोश बोला जाता है। So this is the correct answer. और शरीर के बाहर क्यों रखे जाते हैं ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो शरीर के बाहर इसलिए रखे जाते हैं क्योंकि इसको लगभग 32 डिग्री सेल्सियस के आसपास का टेम्परेचर चाहिए होता है, और वो टेम्परेचर इसको मिलेगा बॉडी के बाहर, क्योंकि बॉडी के अंदर रहेंगे तो 37 डिग्री सेल्सियस रहेगा, इस पर ये फॉर्म नहीं होंगे, इस पर स्पर्म फॉर्मेशन नहीं होगा, इसलिए बॉडी के बाहर रखे जाते हैं, ठीक है। अगला question, Dolly the bird is first cloned animal was. एक पहली जो एनिमल क्लोन थी उसको क्या बोलते हैं? ये सीप का क्लोन था, सीप या भेड़, जिसको डॉली बोला गया, पहला क्लोन सीप या भेड़, ठीक है। चलो 99, एड्स वायरस है, एड्स वायरस में है single standard RNA, double standard RNA, single standard DNA या डबल स्टैंडर्ड डीएनए। तो एड्स एक वायरस है जिसमें सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए पाया जाता है, और सिंगल स्टैंडर्ड और डबल स्टैंडर्ड होते क्या है, तो जब कभी ऐसे करके जो बनता है वो सिंगल स्टैंडर्ड हो गया, और कुछ देखा होगा आपने इस तरीके के फॉर्म में होते हैं ऐसे करके, ये डबल स्टैंडर्ड हो गया, ठीक है। चलो आखिरी question, the size of the nucleus is measured in, केंद्रक का आकार मापा जाता है एएमयू में, एंगस्ट्रॉम में, सेमी में या फर्मी में। तो जो साइज ऑफ न्यूक्लियस, इसका जो न्यूक्लियस का साइज नापा जाता है वो एक्चुअली होता क्या है, इसकी जो रेडियस होती है, रेडियस होती है वो रेडियस ही डिसाइड करती है कि न्यूक्लियस कौन सा कितना बड़ा है और कौन सा छोटा है। तो उसको नापते हैं हम लोग इसमें फर्मी मीटर में, फर्मी में नापते हैं, ठीक है, टेन टू पावर माइनस फिफ्टीन। अब जल्दी जल्दी से आप लोग ये बता दीजिए कि 100 क्वेश्चन में आप लोगों के कितने क्वेश्चन सही हैं। क्वेश्चन में बताइएगा, मुझे नंबर बताइएगा एग्जैक्टली नेगेटिव भी हटाकर कि 200 में आपके कितने नंबर आ रहे हैं, 200 में आपके कितने नंबर आ रहे हैं, जल्दी से बताइएगा। और एक अनाउंसमेंट ये है कि मंडे से आपकी ज्योग्राफी का जो थाउजेंड क्वेश्चन सीरीज है वो शुरू होगा यहाँ पर, और स्टडी lab पर ज्योग्राफी का थ्योरेटिकल और क्वेश्चन दोनों शुरू होंगे, ठीक है। लेजी बॉय नॉट सेटिस्फाइड, कोई बात नहीं।
गौरंग शर्मा के 80 सही है। Thank you Sagar. Ninety two hundred Bhavani Shankar, बहुत बढ़िया भवानी। अमित यादव 182 बहुत अच्छे 182। निधि के 94 सही है, बहुत बढ़िया। और गौरंग या मयंक के 80 सही है, बहुत अच्छा। एक बार करिएगा कमेंट, बार बार मत करिएगा ताकि और लोगों का। हाँ पीडीएफ मिलेगी, कुमार सुमन इसकी पीडीएफ भी मिलेगी। At the rate my study lab, Telegram का जो ग्रुप है at the rate my study lab, वहाँ पे आप जाएंगे तो इसकी पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। चलिए, और 88 है भवानी शंकर, अच्छा नहीं 88 सही है। नैन्सी चाहर 80, बहुत नैन्सी बहुत बढ़िया, 80 सही है, अच्छे हैं। और नरेश थंकपल्ली 88 सही है। डाउट पूछ लीजिएगा मयंक, अभी रुक जाइए पहले, कोई बात नहीं। संध्या रॉय जितने भी सही हैं करेक्ट होने चाहिए, ये अच्छी बात है। चलिए 200 में 70 तेजस, 200 में 70, थोड़ी मेहनत करिए तेजस, थोड़ी सी और मेहनत करिए तेजस। ऋतिक गुप्ता 100 में 89 सही बेटा, 11 क्यों गलत हो गए उस पर आप देखिएगा आज क्यों गलत हुए 11। प्रिंस 200 में 171, प्रिंस 190 आने चाहिए सभी लोगों के। आ, किम जोंग इसने की 88 100, बेटा इसको 95 करके लेके आओ। नैन्सी चाहर 100 80, इसको बेटा 95 लेके आओ। सालू सिंघवाल 87 100, इसको भी 95 लेके आइए, 95 प्लस 100 लेके आएंगे, बहुत अच्छी बात है। कुमार सुमन 80 बेटा इसको 90 90 प्लस लेके आओ। 70 200, 200 में 70 तेजस, इसको बच्चा 70 से अभी कोशिश करो कि पेपर लगाओ, इसको फिर से पढ़ो, फिर से देखो, 150 लेके आओ, 200 लेके आओ इसको, बहुत बढ़िया। तुम्हार मोरम 60%, 60% तुम्हार ठीक तो है लेकिन बहुत अच्छा नहीं है, आप भी जानते हैं इस, तो इसको 90% लेके आइए, ठीक है। आ, कोई दिक्कत नहीं Prince, next time. Rekha Kansal 186, Rekha very good, very good, आप इसको 200 करिए। रेखा अगर वन एटी सिक्स आ रहे हैं ना तो so for the better improvement इसको 200 करिए। राजा राजा मोडक 160, चलिए बहुत बढ़िया, एक सौ सबके सही नंबर है, जिसके देखो 90 प्लस आ रहे हैं, 90 प्लस क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो वो अच्छी चीज़ है। 80 90 के बीच में तो वो एवरेज में आएंगे तो उनको थोड़ी और मेहनत करनी है। 70 टू 80 है उनको और ज़्यादा मेहनत करनी है। 60 टू 70 है उनको उनसे भी और और ज़्यादा मेहनत करनी है, ऐसा है। मैं कब अपना क्वेश्चन पूछ लीजिए, आप जो भी क्वेश्चन है, किसी का जो भी डाउट है वो पूछ सकता है। 2 मिनट का टाइम है आपके पास। तो बाकी हम लोग कल मिलेंगे। कल आप लोगों का सीजीएल का जो टेस्ट है वो कंप्लीट टेस्ट होगा, उसमें सारे सब्जेक्ट होंगे, ठीक है। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी, पूरा मिक्स टेस्ट होगा और पास्ट ईयर पेपर ही होगा वो एक तरीके से, ठीक है। उस पर हम डिसाइड करेंगे किसके कितने नंबर आ रहे हैं और आगे आपका कौन से सब्जेक्ट में कैसे अप्रोच करना है, ठीक है। क्विज का रिजल्ट अभी मैंने बोला तो था, उन्होंने अनाउंस नहीं किया, अभी मैं बोलता हूँ एक बार। अब तो बच्चे चले गए हैं, अब क्विज का रिजल्ट कल ही अनाउंस हो पाएगा। बाकी जो आपका पोल हुआ है उसमें ज्योग्राफी टॉप पे है तो ज्योग्राफी स्टार्ट होगा, वो पता चल गया होगा आप लोगों को। मयंक क्विज का नहीं पता बेटा, मयंक अभी मैं पूछ के बताता हूँ क्विज का क्या हुआ और रिजल्ट अनाउंस होगा कल, कर दूंगा अनाउंस में, कल हो जाएगा अनाउंस। और कोई क्वेश्चन आप लोगों का?
रेखा कंसल वन एट्टी टू, बहुत बढ़िया रेखा। इसमें डाउट है मेरे को, क्या डाउट है गौरव पूछो, मतलब मयंक पूछिए। पीएम वीजा पासपोर्ट, पासपोर्ट का क्या होता है बेटा, अलग अलग पासपोर्ट होते हैं, नॉर्मल सिटीजन का अलग पासपोर्ट होता है, डिप्लोमेट्स होते हैं जो आईएएस ऑफिसर्स होते हैं इनके अलग पासपोर्ट होते हैं, और ये जो जितने भी राजनीति वाले लोग होते हैं इनके अलग पासपोर्ट बनते हैं, ठीक है। तो ये अलग अलग चीज़ें होती हैं, इसको जब जब पढ़ाएंगे आप लोगों को जब पॉलिटी, तो मैं आपको इस पर डिटेल में बता दूंगा, ठीक है। निधि मैं डाउट पूछो बेटा, जल्दी से पूछो, मैं जाऊँ। काउंट नहीं किए सर क्योंकि मैंने आपकी सिर्फ तीन क्लास देखी हैं, बहुत अच्छा पढ़ाते हो सर। बाकी गगन रावत, बाकी कर लीजिएगा बेटा क्लास, तीन क्लासों के अलावा सात और क्लासें पड़ी हुई हैं, आप देख लीजिएगा। बहुत बढ़िया तेजस, बहुत अच्छे इंसान हैं वो एपीजे अब्दुल कलाम जी। संध्या रॉय प्रणाम संध्या। मयंक डाउट पूछो, गौरंग गौरंग डाउट पूछो, मयंक डाउट पूछो ना आप, एक डाउट है एक डाउट है यही बोले जा रहे हो। एस्ट्रोजन एंड द प्रोजेस्ट्रॉन में क्या डिफरेंस है? तो Gaurang Sharma, estrogen and progesterone दोनों ही फीमेल हार्मोन होते हैं, प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन। बट एस्ट्रोजन हार्मोन जो होता है वो सिक्रीट होता है, वो भी दोनों सेक्स हार्मोन होते हैं, दोनों सेक्स हार्मोन। तो आफ्टर दिस सेक्स ये सिक्रीट होता है एस्ट्रोजन, जिसमें हैप्पीनेस वगैरह ये सब काफ़ी फैक्टर उसमें मिले हुए हैं। तो दोनों ही सेक्स हार्मोन है, डिफरेंस ज़्यादा कुछ है नहीं, ठीक है। फंक्शन उनके अलग अलग हैं, ठीक है। तो ये आपका एस्ट्रोजन और और, और प्रोजेस्ट्रॉन दोनों ही सेक्स हार्मोन है, ठीक है। डिप्लोमेंट क्या होता है कुमार सुमन? डिप्लोमेंट डिप, डोपामाइन क्या होता है? हाँ डोपामाइन, डोपामाइन एक ड्रग होता है, डोपामाइन ड्रग होता है जो दिया जाता है डोपामाइन, ठीक है। डोपामाइन भी एक, डोपामाइन भी सिक्रेट होता है, डोपामाइन भी एक, एक ड्रग ड्रग की फॉर्म में भी आता है, जब लेते हैं तो आदमी हंसता रहता है, खुश रहता है। और डोपामाइन भी सिक्रेट होता है, डोपामाइन खुशी के लिए होता है, तो ये भी एक, एक अलग डोपामाइन भी आता है हंसी वाले खुशी वाले फैक्टर में। गगन रावत नेक्स्ट क्लास किससे रिलेटेड होगी? नेक्स्ट क्लास बेटा अभी तो आ, कल तो मैं टेस्ट लूंगा एसएससी का कंप्लीट सिलेबस का टेस्ट, और उसके बाद मंडे से आप लोगों की ज्योग्राफी शुरू होगी, ज्योग्राफी की थाउजेंड क्वेश्चन सीरीज। चलो फिर bye bye guys, tata, take care, bye.